नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और state PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें आपकी कवर की जा रही हैं। और याद रखिए, ये क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी और साथ में ही आप देखिए कि मुख्य परीक्षा के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाली हैं ये सभी क्लासें। और जिसमें state PCS की बात करते हैं तो आप देखिए यूपी PCS हो गया, बिहार PCS हो गया, राजस्थान, छत्तीसगढ़, आप देखिए मध्य प्रदेश, इस तरह की तमाम स्टेट जो है ना आपके, ये state PCS करवाते हैं सिविल सर्विस की तरह, UPSC की तरह। और अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग NCERT ज़रूर पढ़िएगा, जितने बार हो सके उतने बार पढ़ना चाहिए। और आपका प्रीलिम्स का जो भी सिलेबस है उन सबको हम लोग कवर करेंगे, चाहे इतिहास का हो, फिर चाहे संविधान का हो, या भूगोल का हो, या आप देखिए अर्थव्यवस्था का हो, या साइंस का हो। और अभी तक आपने देखा है कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देख चुके हैं और मध्यकालीन भारत के इतिहास पर हम लोग बात कर रहे हैं। और इसमें लास्ट क्लास में आप लोगों ने क्षेत्रीय राजवंशों के बारे में पढ़ा था। इसमें जौनपुर का सरकी राज्य पढ़ा था, बंगाल, मालवा, गुजरात, कश्मीर, फिर चाहे राजपूताना हो, मेवाड़, मारवाड़, आमेर, उड़ीसा, कामरूप, या फिर दक्षिण के राज्यों जिनमें खानदेश, बहमनी, बरार, बीजापुर, अहमदनगर, बीदर, गोलकुंडा, या फिर विजय विजयनगर साम्राज्य हो जिसमें संगम वंश, सालो वंश, तुलो वंश, इन सब पर एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया था। और इसके लिए एक सेपरेट आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। आज हमें बात करनी है मुग़ल साम्राज्य के बारे में। और आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, आप देखेंगे कि मुग़ल साम्राज्य से हमेशा आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं। और जिसमें आप देखिए कि बाबर के बारे में पढ़ेंगे हम लोग, जो मुग़ल साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है भारत में। हम लोग हुमायूं के बारे में भी पढ़ेंगे, अकबर के बारे में पढ़ेंगे, जहांगीर के बारे में पढ़ेंगे, शाहजहां के बारे में पढ़ेंगे, औरंगजेब के बारे में पढ़ेंगे। और ये आप देखिए प्रमुख मुख्य मुख्य आपके मुगल जो शासक हैं वो हैं। और बीच में आप लोग एक शेरशाह सूरी के बारे में पढ़ते हैं, सूर्य वंश जिसके वंश का वो शासक था, उस पर भी एक सामान्य चर्चा हम लोग कर लेंगे। और मुझे लगता है कि इन सभी क्लासों को आप लोग कवर करते हैं तो आपके कोई भी क्वेश्चंस छूटने वाला नहीं है। और सबसे पहले अगर हम लोग बाबर की बात करें तो आप देखेंगे कि भारत में बाबर में बा, बाबर भारत में मुग़ल साम्राज्य का संस्थापक था। वह मुगल वंश का प्रथम बादशाह था जिसने न केवल दिल्ली को अफगानों से छीनकर अपनी राजधानी बनाया, बल्कि उसे मुगल शक्ति का केंद्र भी बनाया। जहीरुद्दीन जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का जन्म चौदह फरवरी को माओ माओराउनहर ट्रांस ऑक्स, ऑक्सियाना की एक छोटी सी रियासत फरगना में हुआ था। तो एक बात आप लोग इसका पूरा नाम भी याद रखिएगा, वनडे एग्जाम में कई बार पूछ लेता है।
तो जहीरुद्दीन जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर इसका पूरा नाम था। बाबर के अगर पिता की बात करें तो उमर शेख इन, मिर्जा इनके पिता का नाम, जो फरगना की जागीर का मालिक था, और उसकी माँ का नाम कुतलुग निगार था। और बाबर अगर पित पिता की तरफ से आप देखेंगे तो पित पक्ष की ओर से तैमूर का पांचवा वंशज माना जाता है, और माता की ओर से यानी कि मात पक्ष की ओर से आप देखेंगे तो चंगेज खां का चौदहवां वंशज था ये। और इस प्रकार उसने उसमें तुर्कों और तुर्कों और मंगोलों दोनों की रक्त का मिश्रण था। एक तरह से आप देखिए कि पत्नी किसी और, मतलब इसकी इनकी माता किसी और वंश की थी, पिता किसी और वंश के थे, और दोनों से जो बच्चा एक तरह से हुआ, दोनों वंशों का एक तरह से मिश्रण रहा। बाबर ने नबी जिस नवीन राजवंश की नींव डाली वह तुर्की नस्ल का चगताई वंश था और जिसका नाम चंगेज खां के द्वितीय पुत्र के नाम पर पड़ा था। बाबर अपने पिता की मृत्यु के बाद ग्यारह वर्ष की अल्पायु में चौदह सौ चौरानवे में फरगना की गद्दी पर बैठ जाता है। एक छोटी ही उम्र में आप देखिए शासक बन जाता है। बाबर का भारत पर आक्रमण मध्य एशिया में शक्तिशाली उज्बेकों से बार बार पराजय, शक्तिशाली सफवी वंश तथा उस्मानी वंश के भय का प्रतिबल था। बाबर की उज्बेक सरदार शैबानी खां से बार बार पराजय से उसे अपने पैतृक सिंहासन को प्राप्त करने के विचार को छोड़कर दक्षिण पूर्व अर्थात भारत में अपना भाग आजमाने के लिए विवश कर दिया। और इसी कड़ी में आप देखेंगे बाबर ने पंद्रह सौ चार में काबुल पर एक काबुल पर अधिकार कर लिया इसने, और परिणाम स्वरूप उसने पंद्रह सौ सात में पादशाह की उपाधि धारण की। किसकी? पादशाह की। और पादशाह से पूर्व बाबर मिर्जा की पैतृक उपाधि धारण करता था। और बाबर ने जिस समय भारत पर आक्रमण किया उस समय भारत में बंगाल, मालवा, गुजरात, सिंध, कश्मीर, मेवाड़, दिल्ली, खानदेश, विजयनगर, बहमनी रियासतें आदि स्वतंत्र राज्य थे। यानी कि अपने अपने क्षेत्र में एक तरह से इनका शासन चल रहा था। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में केवल पांच मुस्लिम शासकों तथा दो हिंदू शासक मेवाड़ और विजयनगर का ही उल्लेख किया है। तो इसकी इसकी आत्मकथा को भी याद रखिएगा। और उसने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में विजयनगर के तत्कालीन शासक कृष्णदेव राय को समकालीन भारत का सबसे शक्तिशाली राजा भी कहा है। और भारत को बाबर को भारत आने का निमंत्रण पंजाब के सूबेदार दौलत खां लोधी और इब्राहिम लोधी के चाचा आलम खां लोधी ने दिया था। ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। आप सभी जानते हैं कि बाबर को आप सोचिए कि निमंत्रण दिया जाता है किसके द्वारा? इब्राहिम लोधी के चाचा आलम खां लोधी ने और पंजाब के जो सूबेदार थे दौलत खां लोधी ने। तो इसीलिए तो कहते हैं कि भारत के दुश्मन भारत के अंदर के लोग ही थे, और इन्हीं ने आप देखिए बाहरी लोग जो भी आक्रमणकारी रहे हैं उन्हें न्योता दिया, उनकी मदद की है। अंग्रेजों के समय आप लोग सभी पढ़ेंगे आगे चल के। राणा सांगा द्वारा बाबर को भारत पर आक्रमण के आक्रमण के आमंत्रण का उल्लेख सिर्फ बाबर ने अपनी आत्मकथा में किया है और इसके अलावा अन्य किसी भी स्रोत से इस साक्ष्य की पुष्टि नहीं हो पाई है। बाबर ने पानीपत विजय से पूर्व भारत पर चार बार आक्रमण किया था और इस प्रकार पानीपत विजय उसका भारत पर पांचवा आक्रमण था। कौन सा? पांचवा। और बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण 1519 में, कब? 1519 में। इसे जरूर याद रखिएगा, छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। कब? 1519 में बाजौर पर, बाजौर पर किया था। उसी आक्रमण में ही उसे भेरा के किले को भी जीता था और भेरा को, भेरा को जीतने, जीतने में ही उसने सर्वप्रथम बारूद अथवा तोपखाने का प्रयोग भी किया था। फिर आप सभी जानते हैं कि पानीपत का पहला युद्ध इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ, इक्कीस अप्रैल 1526 में होता है। बाबर ने दिल्ली के लोदी, लोदी सुल्तान इब्राहिम लोदी को पराजित किया है। तो आप लोग ये भी याद रखिएगा, पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था ये 21 अप्रैल 1526 में हुआ था। किन किन के बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें इब्राहिम लोदी परास्त हुआ था, पराजित हो गया था, हार गया था। इस विजय का श्रेय उसके कुशल सेनापतित्व एवं तोपखाने को जाता है। और पानीपत के युद्ध में बाबर, बाबर ने उज्बेकों की युद्ध नीति, रूमी विधि पद्धति का प्रयोग किया था। और पानीपत के युद्ध में बाबर के तोपखाने का नेतृत्व उस्ताद अली और मुस्तफ़ा खान नामक दो योग्य तुर्की अधिकारियों ने किया था। और पानीपत युद्ध के विजय के उपलक्ष्य में बाबर ने काबुल के प्रत्येक निवासी को चांदी का एक सिक्का दान में दिया था। अपनी उदारता के कारण बाबर को कलंदर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कलंदर भी कहा जाता है। राजपूतों के विरुद्ध बाबर द्वारा लड़े गए खानवा के युद्ध का मुख्य कारण, मुख्य कारण भारत में रहने, भारत में रहने का बाबर का निश्चित था। और राणा सागर और बाबर के बीच युद्ध आगरा से 40 किलोमीटर दूर खानवा नामक स्थान पर 17 मार्च 1527 में हुआ था। तो ये भी याद रखिएगा कि जो खानवा का युद्ध हुआ था, ये क्वेश्चन से कई बार पूछ लेता है, राणा सागा और बाबर के बीच हुआ था। इसमें राणा सागा की पराजित हुए थे। इस युद्ध में राणा सागा की ओर से हसन खां मेवाती, महमूद लोदी, आलम खां लोदी और मेदिनी राय ने भाग लिया था। बाबर ने अपने सैनिकों का मनोबल बढ़ाने के लिए जिहाद, इस्लाम की रक्षा के लिए धर्मयुद्ध का नारा भी दिया था और मुसलमानों पर लगने वाला तमगा नामक कर समाप्त करने की घोषणा की थी, टैक्स। बाबर ने खानवा के युद्ध की विजय प्राप्ति के बाद गाजी, योद्धा एवं धर्म प्रचारक दोनों की उपाधि धारण कर ली थी। बाबर की खानवा विजय के फलस्वरूप उत्तर भा, उत्तरी भारत में बाबर की सत्ता को चुनौती देने वाला कोई बड़ी शक्ति नहीं बची थी। एक तरह से आप कहते हैं कि इनका एक छत्र राज हो गया, कोई इनके बीच में बोलने वाला नहीं था। और इस युद्ध में, युद्ध के पश्चात बाबर ने अफगानों, अफगान और राजपूतों के बचे हुए प्रतिरोध का दमन करने का निश्चित किया और निश्चय किया। बाबर ने 29 जनवरी 1928 को चंदेरी का, चंदेरी पर अधिकार हेतु मेदिनी राय पर आक्रमण कर दिया और मेदिनी राय इसमें पराजित हो गया था। और चंदेरी का युद्ध आपको मालूम होना चाहिए 1528 में होता है मेदिनी राय और बाबर के बीच।
और बा, विजय बाबर विजय बाबर के लिए मालवा जीतने हेतु सहायक सिद्ध हुआ। और बाबर ने इस युद्ध के आधार पर ही जिहाद का नारा भी दिया था। युद्ध के पश्चात राजपूतों के सिरों की मीनारें बनवाई गई थी। और चंदेरी की, की युद्ध में राजपूत स्त्रियों ने जोहर व्रत किया था। और इसके पश्चात बाबर ने 6 मई पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा के युद्ध में बिहार बंगाल की के संयुक्त अफगान सेना को पराजित किया था। और इस युद्ध के पश्चात बाबर का भारत पर स्थायी रूप से अधिकार हो गया था। और अब उसके साम्राज्य की सीमा सिंधु से लेकर बिहार तक और हिमालय से लेकर ग्वालियर तक फैली हुई थी। फिर आप देखेंगे 26 दिसंबर 1530 को आगरा में बाबर की मौत हो जाती है। क्या हो जाती है? मौत हो जाती है। और उसने आगरा के नूर अफगान आधुनिक आराम बाग बाग में दफनाया गया था। किसे? बाबर को। और परंतु बाद में उसे काबुल में उसी के द्वारा चुने गए स्थान पर भी दफनाया गया। कुछ इतिहासकार बाबर की मृत्यु का कारण इब्राहिम लोदी की मां द्वारा दिए गए विष को मानते हैं। और बाबर ने सर्वप्रथम सुल्तान की परंपरा को तोड़कर अपने को बादशाह घोषित किया था, जबकि इससे पूर्व के दिल्ली के शासक स्वयं को सुल्तान कहकर पुकारते थे। बाबर के भारत आगमन के पश्चात कुषाण साम्राज्य के बाद पहली बार उत्तरी भारत में काबुल और कंधार सम्मिलित हुए थे। बाबर बागों को लगवाने का बड़ा शौकीन भी था। उसने आगरा में ज्यामितीय विधि से एक बाग लगवाया था जिसे नूरे अफगान कहा जाता था, परंतु अब उसे आराम बाग के नाम से आप लोग जानते हैं, आराम बाग कहते हैं। बाबर ने सड़कों को नापने के लिए गज ए बाबरी नामक माप का भी प्रयोग किया, जो कालांतर तक चलता रहा। बाबर ने एक काव्य संग्रह दीवान का तुर्की भाषा में संकलन करवाया था। बाबर ने मुबैयान नामक एक पद्य शैली का विकास किया और उसने रियाल ए उसज की रचना की, जिसे खत ए बाबरी भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? खत ए बाबरी भी कहते हैं। बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी के बारे में अगर हम बात करें तो मुगल शासक बाबर की आत्मकथा, जिसे बाबर ने तुर्की भाषा में लिखा था। किस भाषा में लिखा था? तुर्की भाषा में लिखा था इसने। और मैडम वेवरीज द्वारा अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद श्रेष्ठ माना जाता है। और लैंडेन और अरस्काइन ने भी अंग्रेजी में अनुवाद किया था। और इसका फारसी अनुवाद पायंदा खां और अब्दुल रहीम अब्दुल रहीम खान खाना ने किया था। और इसमें बाबर ने भारत की तत्कालीन राजनीतिक दशा, भारतीयों के जीवन स्तर, पशु पक्षियों तथा फूलों फलों और जलवायु का विस्तृत वर्णन किया है। बाबरनामा में बाबर ने भारत के पांच मुस्लिम शासकों शासकों बंगाल, दिल्ली, मालवा, गुजरात, बहमनी तथा दो हिंदू शासकों मेवाड़, राणा सांगा और विजयनगर कृष्णदेवराय का भी उल्लेख किया है। बाबर ने लिखा है कि भारत प्रथम, द्वितीय और तृतीय जलवायु के बीच में है और इसका कोई भी अंश चौथे भाग में नहीं है। उसने लिखा है, सिंधु को पार करते ही देश पेड़ पत्थर, घुमक्कड़ जातियों और व्यक्तियों के रिवाज और तौर तरीके सभी हिंदुस्तानी हैं। और उसने लिखा है कि यहाँ के व्यक्ति ना सुंदर हैं ना सुसंस्कृत हैं। यहाँ ना अच्छे घोड़े हैं, ना अच्छे कुत्ते हैं, ना अच्छे अंगूर हैं और ना अच्छे खरबूजे हैं और ना फल हैं। बाबर ने लिखा है कि हिंद कि हिंदुस्तान की सबसे अच्छी बात यह है कि यह देश विस्तृत और यहाँ सोना और चांदी की भरमार है और बाबर यहाँ की वर्षा से बड़ा प्रसन्न था। उसने लिखा है यहाँ कभी कभी एक दिन में 10, 15 या 20 बार वर्षा हो जाती है। यहाँ के का, यहाँ के कारीगरों की बहुत प्रशंसा भी की है बाबर ने। बाबर नामा में उसने पानीपत की विजय के बारे में लिखा है, काबुल की गरीबी अब हमारे लिए हमारे लिए फिर नहीं, ये भी कहा है किसने? बाबर ने। बाबर के बाद आप देखेंगे उसका सबसे बड़ा पुत्र हुमायूं आता है और हुमायूं का जन्म 6 मार्च 1508 में काबुल में हुआ था। कहाँ हुआ था? काबुल में हुआ था। उसकी माँ का नाम आप देखेंगे माहम माहम सुल्ताना था। उसके छोटे भाई कामरान और अस्करी गुलरूख बेगम से तथा सबसे छोटा हिंदाल दिलदार बेगम से उत्पन्न बाबर की संतान थे। और आप सभी जानते हैं कि उस समय शासक एक से कई शादियां करते थे। और बाबर की मृत्यु के चार दिन पश्चात हुमायूं तेईस वर्ष की आयु में तेईस दिसंबर 1530 को हिंदुस्तान के सिंहासन पर बैठा। और आप भी जानते हैं कि बाप के बाद हमेशा बेटा ही एक तरह से राजनीतिक उत्तराधिकारी माना जाता है, या किसी भी तरह का उत्तराधिकारी देख लीजिए। आज की वर्तमान राजनीति में आप देख लीजिए, कई हमारे देश के राजनीतिक घरानों को आप देखेंगे तो उनमें आपने देखा होगा कि भली बाकी पार्टी में कितने भी अच्छे लीडर हों, लेकिन आपने देखा है कि उनका बेटा अगर निकम्मा भी है तभी उसे ही उनका उत्तराधिकारी बनाया गया है। हुमायूं ने अपने पिता के आदेश के अनुसार अपने साम्राज्य को अपने भाइयों में बांट दिया, जिसमें कामरान को काबिल काबुल एवं कंधार, अस्करी को संभल तथा हिंद, हिंदाल को हिंदाल को कौन सा मिला? हिंदाल को अलवर मेवात की जागीर दी गई थी। इसके अलावा अपने चचेरे भाई सुलेमान मिर्जा को बदख्शां की जागीर दी इसने। हुमायूं को वास्तव में कठिनाइयां अपने पिता से विरासत में मिली थी और जिसे उसके भाइयों एवं संबंधी मिर्जाओं ने और बढ़ा दिया। प्रारंभ में बाबर के प्रमुख मंत्री निजामुद्दीन अली खलीफा ने हुमायूं को अयोग्य समझकर बाबर के बहनोई मेहंदी ख्वाजा को गद्दी पर बैठाना चाहता था, किंतु बाद में अपने जीवन को खतरे में देखकर उसने हुमायूं का समर्थन किया था और अपनी पूरी जिंदगी ये लड़खड़ाता रहा, लड़ता रहा और आप देखिए लड़ते हुए एक तरह से आप बुरी स्थिति में इसका जीवन निकला। हुमायूं को अपने भाइयों के अलावा सबसे बड़ी कठिनाई अफगानों से थी, जो मुगलों को भारत से बाहर खदेड़ने के लिए खदेड़ने के लिए लगातार प्रयत्नशील थे, कोशिश कर रहे थे। हुमायूं का समकालीन अफगान नेता शेर खां शेर शाह सूरी था और हुमायूं का दूसरा प्रमुख विरोधी गुजरात का शासक बहादुर शाह था। और हुमायूं ने अपने साम्राज्य विस्तार के क्रम में पहला आक्रमण 1531 में कलंजर के शासक प्रताप रुद्रदेव पर किया, परंतु वह असफल हो गया। हुमायूं को हार का सामना करना पड़ा। हुमायूं का कलिंजर आक्रमण मूलतः बहादुर शाह की बढ़ती शक्ति को रोकने का प्रयास था। हुमायूं का अफगानों से पहला मुकाबला 1532 में दो दो हरिया नामक स्थान पर हुआ। इस युद्ध में हुमायूं ने अफगानों अफगान नेता महमूद लोदी को पराजित किया।
और 1532 में आप देखेंगे कि हुमायूं ने पहली बार चुनार का घेरा डाला। उस समय चुनार का किला अफगान नायक शेर खां के अधीन था। शेर खां ने हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली और अपने लड़के कुतुब, कुतुब खां के साथ एक अफगान सैनिक टुकड़ी मोल-, मुगलों की सेवा में भेज दी। 1532 में बहादुर शाह ने रायसेन के महत्वपूर्ण किले को जीत लिया और 1533 में हुमायूं को मेवाड़ की संधि के लिए विवश किया। हुमायूं ने 1535-36 में बहादुर शाह पर आक्रमण किया और बहादुर शाह पराजित हुआ। क्या हुआ? हार गया। हुमायूं ने मांडू और चंपानेर के किलों को भी जीता। 1534 में शेरशाह की सूरजगढ़ विजय और 1536 में पुनः बंगाल को जीतकर बंगाल के शासक से तेरह, तेरह लाख दिनार लेने की से शेरशाह की शक्ति और बढ़ गई, जिसे दबाने के लिए हुमायूं ने चुनारगढ़ का 1538 में दूसरा घेरा डाला और किले पर अधिकार कर लिया। पंद्रह अगस्त उन, पंद्रह अगस्त 1538 को जब हुमायूं गोंड पहुंचा तो उसे वहां चारों ओर से लाशों के ढेर और उजाड़ दिखाई दिए। हुमायूं गोंड में कुछ समय तक रुक गया और हुमायूं ने इस स्थान का नाम जन्नताबाद रखा था। क्या रखा था? जन्नताबाद। बंगाल से लौटते समय हुमायूं एवं शेरखां के बीच बक्सर के निकट चौसा का नामक स्थान पर 29 जून उन्नीस सौ उनतालीस को युद्ध हुआ और जिसमें हुमायूं की हार होती है। इसे आप लोग चौसा का युद्ध भी कहते हैं। इसमें आप देखेंगे शेरशाह की जीत होती है, हुमायूं की हार होती है। इस डेट को भी याद रखिएगा। हुमायूं अपने घोड़े सहित गंगा नदी में कूद गया और निजाम नामक भिस्ती की सहायता से अपनी जान बचाई थी। हुमायूं ने इस उपहार के बदले भिस्ती को एक दिन के लिए बादशाह भी बनाया था, राजा भी बनाया था। तो जान बचाने के बदले आप समझ सकते हैं कि राजा की पदवी दी थी। इस विजय के फल, विजय के फलस्वरूप शेर खान ने शेर शाह की उपाधि धारण कर ली थी और धारण कर ली और अपने नाम का खुतबा पढ़वाने और सिक्का ढलवाने का आदेश दिया इसने। 17 मई 1540 में कन्नौज बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं पुनः पराजित हो जाता है। यानी कि कन्नौज यानी कि बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं और शेरशाह के बीच फिर से लड़ाई होती है, फिर से युद्ध होता है और इसमें भी हुमायूं की हार होती है, शेरशाह सूरी जीतता है। यह युद्ध बहुत ही निर्णायक युद्ध था। कन्नौज के युद्ध के बाद हिंदुस्तान की सत्ता में एक बार पुनः अफगानों के हाथ में आ गई और वहां से उसने फारस की ओर रुख किया और जहां उसने फारस के शाह तहमास्प के दरबार में 15 वर्ष तक निर्वासित जीवन व्यतीत किया। और इस निर्वासन के समय ही हुमायूं ने हिंदाल के गुरु फारसीवासी सिया मीर बाबा दोस्त और मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानो बेगम से अगस्त 1541 में निकाह किया और कालांतर में हमीदा ने ही अकबर को जन्म दिया और बाद में एक महान सम्राट बना। कौन? अकबर। आप सभी लोग परिचित भी होंगे अकबर से।
और उसके बाद देखें कि कुछ समय के लिए ये शेरशाह सूरी रहता है, लेकिन कुछ समय बाद आप देखिए शेरशाह सूरी की डेथ के बाद हुमायूं दोबारा सत्ता पर, सत्ता में आता है। ये बात है 1545 में हुमायूं ने काबुल और कंधार पर अधिकार कर लिया और हिंदुस्तान पर पुनः अधिकार करने के लिए हुमायूं 5 दिसंबर पंद्रह सौ चौवन को पेशावर पहुंचता है और फरवरी 1555 में उसने लाहौर पर अधिकार कर लिया और 15 मई 1555 में मुगलों एवं अफगान सरदार नसीब खां और तातार खां के नेतृत्व में अफगानों ने मच्छीवारा, मच्छीवारा नामक स्थान पर युद्ध हुआ और इसमें संपूर्ण पंजाब पर मुगल का, मुगलों का अधिकार हो गया। और 22 जून 1555 को मुगलों और अफगानों के बीच सरहिंद नामक स्थान पर युद्ध हुआ। इस युद्ध में अफगान सेना का नेतृत्व सिकंदर सूर तथा मुगल सेना का नेतृत्व बैरम खां ने किया था और अफगान बुरी तरह से इस युद्ध में पराजित हुए और सरहिंद की विजय में ने मुगलों को भारत का राज, राज्य सिंहासन एक बार फिर से दे दिया। और इस प्रकार 23 जुलाई 1555 को हुमायूं एक बार फिर दिल्ली की तख्त पर बैठा, किंतु वह बहुत अधिक समय तक जीवित नहीं रह सका। दुर्भाग्य से एक दिन जब वह दिल्ली में दीन पनाह भवन में स्थित पुस्तकालय की श्रेणियों से उतर रहा था तो वह गिरकर मर गया। और इस प्रकार जनवरी 1556 में वह इस संसार से विदा हो गया, यानी कि ऊपर चला गया। हुमायूं ज्योति-, ज्योतिष में अधिक विश्वास करता था, इसलिए वह सप्ताह में सातों दिन सात रंग के कपड़े पहनता था। मुख्यतः एतवार को पीले, शनिवार को काले, सोमवार को सफेद रंग का कपड़ा पहनता है। आप देखिए कि कई बार क्या रहते हैं कि बच्चे बड़े इंटेलिजेंस होते, इंटेलिजेंट होते हैं, जो भी आप तैयारी करने आते हैं किसी भी एग्जाम की, और आप लोग के साथ क्लास में जाइए आप क्लास लेने के लिए, तो अधिकतर बच्चों का ये सवाल रहता है कि बाबर का बेटा जो हुमायूं था ये ज्योतिषी में बड़ा विश्वास करता था, और सर आप बताइए कि ये कब कौन-कौन से दिन कौन से कपड़े पहनता था। तो मुझे लगता है कि कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एतवार को याद रखिए पीले कपड़े पहनता था, शनिवार को काले कपड़े और सोमवार को सफेद कपड़े पहनता था। सातों दिनों आप देखिए सात रंग के कपड़े पहनता था। इसके बाद आप देखिए कि सूर वंश के बारे में बात कर लेते हैं। ये 1540 से 1555 तक रहता है। शेरशाह सूरी, शेरशाह ने उत्तर भारत में द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना की। शेरशाह का जन्म अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि इसका जन्म कब होता है। इसका जन्म चौदह सौ बहत्तर में बैजवाड़ा होशियारपुर नामक स्थान पर हसन की अफगान पत्नी के गर्भ से हुआ था। अगर आप लोगों से शेरशाह के बचपन का नाम अगर पूछा जाए तो इसका बचपन का नाम क्या था? फरीद था। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है, ठीक है। और उसका पिता हसा खा हसन खां जौनपुर का एक छोटा जागीरदार था। फरीद का प्रारंभिक जीवन सुखमय न रहा। अपने पिता से झगड़ा करके फरीद 22 वर्ष की आयु में जौनपुर भाग गया और अपनी प्रतिभा से अपने पिता के मालिक जमाल खां को प्रभावित कर उसने अपने पिता को की जागीर का प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया और इस कार्य में उसे अत्यधिक सफलता मिली। पिता की मृत्यु के बाद सौतेले भाइयों से मतभेद के कारण उसने अपनी रक्षा के लिए दक्षिण बिहार दक्षिण बिहार के सूबेदार बहार खां लोहानी को कि यहाँ नौकरी कर ली और वहाँ एक शेर को मारने के उपलक्ष्य में फरीद को शेर खां की उपाधि दी थी। और बहार खां ने उसकी सेवाओं से प्रसन्न होकर उसे अपने लड़के जलाल खां का संरक्षक था संरक्षक तथा उसके पश्चात दक्षिण बिहार का उप सूबेदार नियुक्त कर दिया। तो जमीनी स्तर से उठा हुआ था, अपनी दम पर उठा हुआ शासक था। बहार खां लोहानी मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद शेर खां ने उसकी विधवा दोदो बेगम से विवाह कर लिया और इस प्रकार एक तरफ से वह तरह से वह दक्षिण बिहार का शासक बन गया। और इससे पहले बहार खां के सरदारों के कान भरने पर शेर खां को दक्षिण बिहार छोड़ना पड़ा था और शेर खां बाबर की सेना में चला गया, जहां उसने मुगलों के सैनिक संगठन और रणनीति को समझा। और 1528 में आप देखेंगे बहा बहार खां बहार खां की मृत्यु से पहले शेर खां वापस बिहार आ जाता है। और पंद्रह में इब्राहिम लोदी के छोटे भाई महमूद लोदी की तरफ से उसने अनिच्छा से मुगलों से लड़ना स्वीकार किया, परंतु अफगानों की पराजय हुई। और पंद्रह में शेर खां ने बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित करके उसके करके उपरांत हजरत आला की उपाधि धारण की थी। किसकी? हजरत आला की। 1530 में उसने चुनार के किले किलेदार चुनार के किलेदार ताज खां की विधवा विधवा ला लाड मलिका से विवाह कर, कर, करके न केवल चुनार के शक्तिशाली किले पर अधिकार कर लिया वरन बहुत अधिक संपत्ति भी प्राप्त की। शेर खां ने दोहरिया की युद्ध में 1523 में महमूद लोदी का साथ दिया था। आप देखिए कि जिस राजा की पत्नी मर जाती है और उसके बाद वो उसी के साथ विधवा के साथ विवाह कर लेता है और शासक बन जाता है, तो बड़ा चतुर रहा होगा। शेर खां सोचता था कि महमूद लो महमूद महमूद लोदी के पतन के बाद ही वह अफगानों के नेता के रूप में उभर सकता है और इसलिए वह सदैव पूरी इच्छा शक्ति के साथ अफगानों का साथ नहीं दिया। और 1534 में सूरजगढ़ के युद्ध में बंगाल के अयोग्य शासक महमूद शाह को तेरह लाख दीनार देने के लिए विवश किया। चौसा के युद्ध पंद्रह में हुमायूं को पराजित करने के बाद उसने शेर खां की उपाधि शेर शाह की उपाधि धारण की और अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और सिक्का भी इसने चलवाए। शेर शाह ने 1540 में हुमायूं को कन्नौज बिलग्राम के युद्ध में भी पराजित किया और दिल्ली का सिंहासन प्राप्त कर लिया। इस प्रकार उसने 1540 में उत्तर भारत में सूर वंश अथवा द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना की थी। और शेरशाह ने सिंहासन पर अधिकार कर लेने के बाद उत्तर पश्चिम की ओर मुगलों के प्रवेश को असंभव बनाने के लिए सबसे पहले पश्चिमोत्तर सीमा पर स्थित मुगलों के वफादार गखरों पर आक्रमण किया और उसे जीत भी लिया, परंतु शेरखा शेरशाह पूर्ण रूप से गखरों को ना समाप्त कर सका और वे बाद में बाद तक शेरशाह का विरोध करते रहे।
शेरशाह ने अपने उत्तरी पश्चिमी सीमा की सुरक्षा के लिए वहाँ रोहतासगढ़ नामक एक सुदृढ़ किला बनवाया और हैवात खां और खवास खां के नेतृत्व में एक शक्तिशाली सेना से को नियत किया इसने। 1542 में आप देखेंगे शेरशाह ने मालवा पर आक्रमण कर उस पर अधिकार कर लिया और 1543 में शेरशाह ने रायसेन पर आक्रमण कर वहां के राजपूत शासक पूर्णमल को विश्वासघात के करके मार डाला। तो इस आक्रमण के दौरान स्त्रियों ने जोहर किया था, यानी कि आग में एक तरह से आग में गिरकर ऐसे ही आप लोग जोहर कह देते हैं। रायसीना की घटना शेरशाह के चरित्र पर एक कलंक माना जाता है, क्योंकि इसने धोखे से अनेक राजपूत स्त्री पुरुषों स्त्री बच्चों की को मौत के घाट उतार दिया था। इस घटना से कुतुब खां ने इतनी शर्म अनुभव की कि उसने आत्महत्या कर ली थी। 1544 में शेरशाह ने मारवाड़ के शासक मालदेव पर आक्रमण किया। इस युद्ध में शेरशाह ने कूटनीति का सहारा लिया। इस युद्ध में राजपूत सरदार जैता और कुप्पा से अत्यंत वीरता का प्रदर्शन किया और अफगान सेना के छक्के छुड़ा दिए। शेरशाह मारवाड़ के युद्ध में राजपूतों के शोर से शौर्य से इतना प्रभावित हुआ कि उसने कहा, मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए लगभग हिंदुस्तान का साम्राज्य खो चुका है। ये जरूर कथन याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता कि ये कथन किसने कहा था। 1545 में शेरशाह ने कलिंजर पर अपना अंतिम आक्रमण किया और जिसका शासक कीरत सिंह था। और कहा जाता है कि शेरशाह ने कीरत सिंह की एक नाचने गाने वाली दासी को हत्याना चाहता था, जिसे कीरत सिंह ने देने से इनकार कर दिया था। और इसके अतिरिक्त कीरत सिंह ने रीवा के राजा वीरभान बघेला को शरण दिया था। इस अभियान के दौरान वह जब उसका उक्का नामक अग्निशास्त्र चला रहा था, उसी दौरान किले की दीवार से एक गोला आकर पास रखे बारूद के ढेर पर गिरा और उसमें आग लग जाने से उसकी मृत्यु हो गई थी। शेरशाह सूरी की। शेरशाह ने मारवाड़ को छोड़कर अन्य राजपूत राजाओं को उनके राज्य से वंचित नहीं किया, वरन उन्हें अधीनता स्वीकार करा के उसके राज्य वापस कर दिया था। शेरशाह ने बंगाल जैसे दूरस्थ उनके राज्य वापस कर दिए। शेरशाह ने बंगाल जैसे दूरस्थ एवं धनी सूबे में विद्रोह की आशंका को समाप्त करके संपूर्ण बंगाल को सरकारों में बांटकर प्रत्येक को एक सिकदार के नियंत्रण में दे दिया और सिकदारों की देखभाल के लिए एक असैनिक अधिकारी अमीन ए बंगला की अथवा अथवा अमीर ए बंगाल की नियुक्ति की और सबसे पहले यह पद काजी काजी फजीलात नामक व्यक्ति को दिया गया था। और उसके बाद अगर आप लोग शेर शेर शाह कालीन प्रशासन की बात करें अगर आप लोग, तो शेर शाह एक महान विजेता एवं सेनानायक होने के साथ साथ कुशल प्रशासक भी था। अब्बास खां शेरवानी ने शेरशाह के विषय में लिखा है कि बुद्धिमत्ता और अनुभव में वह दूसरा हैदर था। किसने लिखा है? अब्बास खां शेरवानी ने। शेरशाह एक व्यवस्था सुधारक के रूप में भी जाना जाता है, व्यवस्था प्रवर्तक के रूप में नहीं, और समाज साम्राज्य निर्माता और प्रशासक के रूप में उसे अकबर का पूर्वगामी भी कहते हैं, अकबर का पूर्वगामी भी कहते हैं।
अगर हम लोग शेर शाह कालीन केंद्रीय प्रशासन की बात करें तो अफगान राज्य की शक्ति का केंद्र स्वयं सुल्तान था, यानी कि सुल्तान सबसे ऊपर रहा करता था। राज्य की सारी शक्ति उसी के हाथों में हुआ करती थी। केंद्रीय प्रशासन चलाने के लिए चार विभाग हुआ करते थे। इनमें सबसे महत्वपूर्ण विभाग था दीवाने दीवाने वजारत था। इसका कार्य राज्य की आय व्यय को की देखभाल करना था और इसके अतिरिक्त अन्य विभागों के कार्यों का सर, सर्वेक्षण करना भी इसका कार्य था। और इसका प्रधान वजीर होता था। कौन होता था? वजीर होता था। दीवान ए आरिज की अगर हम बात करें तो दूसरा विभाग था, यह सैन्य विभाग से संबंधित था और इसका प्रमुख आरिज ये मामलिक कहा जाता था। और एक बात और याद रखिए, इस तरह के क्वेश्चन से भी कई बार बन जाते हैं, प्रीलिम्स में पूछ लेता है, वनडे एग्जाम में पूछ लेता है कि जो दीवान ए आरिज विभाग था एक मतलब किससे संबंधित था, तो सेना से संबंधित था एक तरह से। और सेना के संगठन, सैनिक नियुक्ति और उसके वेतन और रसद आदि की व्यवस्था की जिम्मेदारी इसी विभाग पर हुआ करती थी। और तीसरा था दीवान ए रसालत था। इस विभाग को दीवान ए मुहतसिब भी कहा जाता था। यह विदेश मंत्री की भांति काम करता था। जिस तरह से आप विदेश मंत्री देखते हैं ना, उसी तरह से इसका काम होता था। और विदेशिक नीति से संबंधित मामलों की देखभाल करना इसी विभाग का काम होता था। चतुर्थ विभाग था आपका दीवान ए इंसा और एक प्रकार का शाही सचिवालय था ये, जिसका प्रधान अधिकारी दावीर ए मुमालिक कहलाता था। और इस विभाग का प्रमुख कार्य शाही फरमानों अथवा राजदेशों राजदेशों को लिपिबद्ध करना और उन्हें देश के विभिन्न भागों में आज्ञा पालन हेतु संबंधित अधिकारियों के पास भेजना हुआ करता था। तो ये चार विभाग थे। इन चार विभागों के अतिरिक्त कुछ अन्य भी विभाग थे, जैसे दीवान ए कजा, ये न्याय विभाग से जुड़ा हुआ था, जिसका प्रधान काजी हुआ करता था। और गुप्तचर विभाग हुआ करता था, दीवान ए बरीद कहा जाता था, और जिसका प्रमुख वरीद ए मामलिक था। और शाही परिवार के प्रभारी अधिकारी को दीवान ए समन कहा जाता था। और फिर अगर प्रांतीय प्रशासन की बात करें तो शेर शाह की प्रांतीय प्रशासन के संदर्भ में इतिहासकारों में विभिन्न मत है। शेर शाह ने बंगाल सूबे के लिए एक अलग प्रकार की व्यवस्था की थी और संपूर्ण सूबे को उसने 19 सरकारों में बांटा था। कितने? 19। और प्रत्येक को एक सैन्य अधिकारी यानी कि सिकदार के नियंत्रण में छोड़ा था और उसकी सहायता के लिए एक असैनिक अधिकारी अमीर ए बंगाल की नियुक्ति की गई थी। और अभी भी तो आप देखते हैं कि मान लीजिए प्रधानमंत्री साहब हैं, आप देखते हैं कि सबसे ऊंचे पद पर बैठे हुए हैं। उसके बाद आपने देखा होगा कि सांसद भी होते हैं, लोकसभा सदस्य भी होते हैं, वो अपने अपने क्षेत्र की एक तरह से जो भी समस्या रहती है उनका समाधान किस तरह से हो सकता है उन सब पर बात करते हैं। और आप देखिए शक्तियों का विकेंद्रीकरण हमारे यहाँ देखा जाता है। आप देखते हैं पंचायतों, अब आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, ये तो ग्राम पंचायत सबसे निचले तबके के लोगों के बारे में जानकारी उन्हें नहीं रहती है, उनकी समस्याओं के बारे में उन्हें पता नहीं रहता है। इसीलिए पंचायतों का गठन किया गया है कि पंचायतें क्या करेंगी कि उनकी समस्याओं को देखेंगी और उनके समाधान के लिए मुझे लगता है कि बेहतर पंचायत निर्णय ले सकती है, काम कर सकती हैं। लेकिन अधिकतर आप देखते हैं कि आजकल के सरपंच पंच किस हालत में हैं, क्या करते हैं, कितना भ्रष्टाचार करते हैं, ये सभी आप लोग जानते हैं, बेहतर जानते हैं। सरकार सिख जिले का शासन प्रत्येक सूबा या एकता के अनेक सरकारों में बटा हुआ था और जिसमें प्रत्येक में दो प्रमुख अधिकारी सिकदार, एक सिकदारान और मुंसिफ एवं मुंसिफान होते थे। सिकदार का पद अधिक सम्मानित था, वह एक सैनिक अधिकारी होता था और उसका कार्य सरकार में शांति व्यवस्था स्थापित करना तथा अधीनस्थ सिकदारों के कार्यों की देखभाल करना था। और जबकि मुंसिफ एवं मुंसिफान मुख्यतः एक न्यायिक अधिकारी था, वह दीवानी मुकदमों का फैसला करता था और अपने अधीनस्थ मुंसिफों के कार्यों की देखभाल भी करता था ये, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि आपका आगे इसकी व्यवस्था में आपको परगने का शासन, प्रत्येक सरकार अनेक परगनों में बटा हुआ था और जिसमें एक सिकदार, एक मुंसिफ, एक फौत फौतदार, दो कार कारकुन होते थे। सिकदार के साथ एक सैनिक दस्ता भी होता था और उसका कार्य परगने में शांति व्यवस्था बनाए रखना होता था। मुंसिफ का कार्य दीवानी मुकदमे का निर्णय करना और तथा भूमि की नाप और लगान व्यवस्था करना था। इसके अतिरिक्त फौजदार, खजांची और कार कारकुन का कार्य हिसाब किताब रखना होता था। ग्राम पंचायतों की बात करें तो ग्राम प्रशासन की सबसे छोटी इकाई थी और प्रत्येक परगना कई ग्राम में विभक्त था और गांव का प्रमुख अधिकारी मुकद्दम अथवा मुखिया कहलाता था, जो गांव में शांति व्यवस्था के लिए उत्तरदायी था। गांव का दूसरा अधिकारी पटवारी था, जो कृषक कृषकों और उनकी भूमि एवं उपज का ब्यौरा रखता था और गांव में शिक्षा, सुरक्षा, स्वच्छता आदि का प्रबंधन भी ग्राम पंचायतें भी करती थी। तो एक तरह से आप देखिए कि इसमें भी शक्तियों का विकेंद्रीकरण देखा जा रहा है। भले आप देखिए सुल्तान के पास सभी शक्ति हो, शक्ति का केंद्र सुल्तान हो, लेकिन इसके लिए आप देखिए कि विभिन्न ग्राम पंचायतों तक व्यवस्था की गई है कि अलग से एक तरह से आप सभी जानते हैं कि सुल्तान भी होगा तो सुल्तान को भी सभी लोगों के बारे में मालूम नहीं होगा, सभी लोगों की समस्याओं के बारे में मालूम नहीं होगा और सभी पर आप देखिए वो शासन नहीं कर सकता है। सैन्य व्यवस्था अगर हम लोग देखें तो शेरशाह ने एक विशाल सेना का गठन किया था। अलाउद्दीन खिलजी की भांति उसने केंद्र पर केंद्र में एक शक्तिशाली सेना रखी। उसकी सेना का मुख्य भाग घुड़सवार सेना, पैदल सेना, हस्ती सेना, तोपखाना था और केंद्रीय सेना में मुख्यतः अफगान थे और केंद्रीय सेना के अतिरिक्त अधीनस्थ राजाओं और सूबेदारों की सेना समय समय पर सुल्तान की सहायता के लिए प्रस्तुत की जाती थी। सैनिक सुधारों के क्षेत्र में शेरशाह ने अलाउद्दीन खिलजी की भांति घोड़े को दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा का अनुसरण किया था और सैनिकों को वेतन अधिकतर नगद रूप में देने की व्यवस्था की थी इसने। सैनिक अधिकारियों को एक स्थान पर दो वर्ष से अधिक समय तक रुकने की व्यवस्था नहीं थी, तो आप समझ सकते हैं कि इतना चतुर था। सेना से संबंधित police व्यवस्था थी और विभिन्न अधिकारी अपने क्षेत्र में शांति व्यवस्था स्थापित करते थे। परगने में सिकदार ए सिकर सिकदारान का तथा गांव में चौधरियों व मुकदमों की जिम्मेदारी होती थी।
और यदि किसी गांव में चोरी या हत्या होती थी तो अपराधी का पता लगाने लगाना गांव के चौधरी या मुखिया की जिम्मेदारी थी। यदि वह इस कार्य में सफल नहीं होता था तो उसे दंड भी दिया जाता था। न्याय व्यवस्था की बात करें तो शेरशाह की शासन व्यवस्था की प्रमुख विशेषता उसकी निष्पक्ष न्याय प्रणाली थी। वह सबसे बड़ा न्यायाधीश था और प्रत्येक बुधवार को स्वयं न्याय के लिए बैठता था। कब? बुधवार को। शेरशाह ने सुल्तान उल अदल की उपाधि धारण कर कर रखी थी और इसके अतिरिक्त लगान संबंधी मुकदमों का निर्णय परगनों में मुंसिफ व सरकारों में मुंसिफ एवं मुंसिफान प्रधान मुंसिफी मुंसिफ द्वारा किया जाता था और फौजदारी मुकदमों की सुनवाई सिकदार या सिक, सिकादारान द्वारा होती थी। और इसके अतिरिक्त काजी और मीर अदल नामक अधिकारी भी न्यायिक कार्य करते थे। और शेरशाह की न्याय व्यवस्था का अत्यंत कठोर थी, जिसमें कैद, कोड़े से पीटना, अंग विच्छेदन या फिर जुर्माना इस तरह की सजा हुआ करती थी। शेरशाह की न्याय के प्रति दृढ़ता के बारे में अब्बास खां सरवानी ने कहा है कि शेरशाह के राज्य में एक जीर्ण जीर्ण शीर्ण वृद्धा अपने सिर पर स्वर्णाभूषण भरे टोकरे को लेकर निकल पड़ी तो परंतु किसी चोर को उसके पास पहुंचने की हिम्मत नहीं होती थी। तो आप देखिए कि अगर कठोर कानून रहता है, कठोर सजा रहती है, तो चोर हों इस तरह के जो भी लोग रहते हैं उनमें डर रहता है। और कई लोग ऐसे मानते हैं कि ऐसा अगर होता है तो आप देखिए कि कम घटनाएं होगी चोरी की। अब आप सोचिए कि अभी अगर चोरी के लिए मृत्युदंड रख दिया जाए तो जो चोर भी होंगे बड़े डर डर के सोचेंगे कि भी ये मुझे लगता है चोरी करने में, तो ऐसी व्यवस्था थी। भू राजस्व प्रशासन की बात करें तो शेरशाह के सुधारों में सबसे महत्वपूर्ण, सबसे अधिक महत्व राजस्व संबंधी सुधार को दिया जाता है। केंद्रीय सरकार की आय का मुख्य स्रोत भूमि कर अथवा लगान था और इसके अतिरिक्त लावारिस संपत्ति, व्यापारिक कर, टकसाल, नमक कर आदि थे। शेरशाह की लगान व्यवस्था मुख्य रूप से रैयतवाड़ी थी, जिसमें किसानों ने से प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित किया गया था, किंतु यह व्यवस्था पूरे साम्राज्य में लागू नहीं थी। मुल्तान, मालवा, राजस्थान व पश्चिमी पंजाब आदि क्षेत्रों में आप देखेंगे भू राजस्व आकलन की पूर्ववर्ती बटाई, गल्ला बख्शी, कनकूत, नस्त या मुक्तई प्रणालियां प्रचलित थी। आप देखेंगे शेरशाह ने उत्पादन के आधार पर भी भूमि को तीन श्रेणियों में विभाजित किया था। कितनी श्रेणियों में? तीन श्रेणियों में विभाजित किया था। एक तो अच्छी भूमि, एक मध्यम और एक खराब। शेरशाह ने भूमि कर निर्धारण के लिए राई फसलदारों की सूची को लागू करवाया था। शेरशाह ने भूमि की किस्में एवं फसलों के आधार पर उत्पादन का औसत निकलवाया और उसके बाद उत्पादन का एक तिहाई भाग कर के रूप में वसूल किया, यानी कि टैक्स एक तरह से। शेरशाह द्वारा पिछली तीन तीनों प्रणालियां बक्सी अथवा बटाई, नस्क या करनूत, कन कनकूत, नकदी अथवा जब्ती में जब्ती या जमई जिसे मापन पद्धति भी कहा जाता है, व्यवस्था के किसानों में अधिक अधिक प्रिय थी। क्या अधिक थी? अधिक प्रिय थी। और उसके बाद आप देखेंगे शेरशाह के समय लगान नगद या फिर जिन्स अनाज दोनों रूपों में देने की छूट थी। जिसके पास नगद है वो नगद दे सकता है और अनाज के रूप में भी दी जा, जा सकता है। शेरशाह ने मुल्तान से उपज का एक चौथाई लगान के रूप में लिया था। शेष साम्राज्य में एक तिहाई भाग था। और आप देखेंगे शेरशाह ने कृषि योग्य कृषि योग्य भूमि और प्रतिभूमि दोनों की माप कराई, नाप कराई और इसे इस कार्य के लिए उसके उसने अहमद खां की सहायता ली थी और जिसने हिंदू ब्राह्मणों की मदद से यह कार्य पूरा किया था। शेरशाह ने भूमि की माप के लिए सिकंदरी गज, आप देखेंगे कि उनतालीस अंगुल या बत्तीस इंच सन की डंडी का प्रयोग करवाया। आज भी आप देखते होंगे गांव की तरफ आप देखते हैं कि लोग अपने अंगुल से ही एक तरह से क्या नापते हैं, कुछ मापना होता है तो मापते हैं। मालगुजारी लगान के अतिरिक्त किसानों से जरीवाना, सर्वेक्षण शुल्क, भू राजस्व का 2.5 यानी कि 2.5 एवं महासिलाना कर संग्रह शुल्क भू राजस्व का 5% भी वसूल किया जाता था। किसानों को सरकार की ओर से पट्टे दिए जाते थे और जिसमें उनको आप देखेंगे वर्ष में निश्चित लगान देना पड़ता था। किसान काबुलियत पत्र द्वारा पट्टे को स्वीकार करता था। तो आप देखिए इनका आय का मुख्य स्रोत आप लोग कह सकते हैं कि भूमि ही थी, किसान ही थे। शेरशाह की मुद्रा व्यवस्था की अगर हम लोग बात करें तो मुद्रा प्रणाली के क्षेत्र में शेरशाह का महत्वपूर्ण योगदान है। शेरशाह की मुद्रा अथवा व्यवस्था अत्यंत विकसित थी। उसने पुराने घिसे पिटे सिक्कों का स्थान शुद्ध चांदी का रुपया 180 ग्रैंड और तांबे का दाम 380 ग्रैंड चलवाया। दाम रुपये का चालीसवां भाग था और इसके अतिरिक्त अन्य तांबे के सिक्के थे अधौला, पावला, दमड़ी, जीतल। और शेरशाह के समय आप देखेंगे तेईस टकसालें थी। क्या थी? तेईस टकसालें थी। और शेरशाह के सिक्कों पर शेरशाह का नाम और पद अरबी या नागरी लिपि में अंकित होता था। और उसने एक सोने का सिक्का अशरफ भी जारी किया था। शेरशाह द्वारा जारी रुपये के बाद में बारे में स्मिथ लिखता है कि यह रुपया वर्तमान ब्रिटिश मुद्रा प्रणाली का आधार है, तो ये भी याद रखिएगा। और शेरशाह के जनहित में अगर काम की बात करें कि उन्होंने जनता के लिए क्या काम किया, शेरशाह ने अनेक सड़कों का निर्माण करवाया एवं पुरानी सड़कों की मरम्मत भी करवाई थी और उसके द्वारा बनवाई गई चार सड़कें अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। इसमें कौन-कौन से सड़कें शामिल हैं आपकी? आप देखेंगे कि पहली सड़क बंगाल के सोनार गांव से शुरू होती थी और दिल्ली लाहौर होती हुई पंजाब में पंजाब में अटक तक जाती थी। और यह सबसे लंबी सड़क थी जो सड़क सड़कें आजम आजम कहा जाता था इसे। और आप देखेंगे इसे शेरशाह सूरी मार्ग या फिर ब्रिटिश गवर्नर जनरल ऑकलैंड ने जीटी रोड कहकर पुकारा इसे, जीटी रोड। दूसरी सड़क आगरा से बुरहानपुर तक जाती थी। तीसरी सड़क आगरा से जोधपुर और चित्तौड़ तक जाती थी। चौथी सड़क लाहौर से मुल्तान तक जाती थी।
तो सड़कों का भी इसने निर्माण करवाया और इन सड़कों के किनारे उसने यात्री को, यात्रियों की सुविधा के लिए छायादार वृक्ष लगवाए। आज के समय में आप देखिए वृक्ष तो खत्म होते जा रहे हैं, लेकिन नेताओं के द्वारा एक वो बनवा दिया जाता है। आपने देखा होगा कि विश्राम गृह एक तरह से, तो उस समय उसने छायादार वृक्ष लगवाए थे। शेरशाह ने सत्रह सौ सरायों का निर्माण करवाया था, जिसमें हिंदुओं और मुसलमानों के ठहरने के लिए अलग अलग व्यवस्था होती थी। प्रत्येक सराय की देखभाल एक सिकदार नामक अधिकारी करता था और चार मील की दूरी पर सरायें बनवाई गई थीं और इन सरा, सरायों सरायों से शेरशाह डाक चौकियों का भी काम लेता था। और शेरशाह ने अनेक मकतब और मदरसों का भी निर्माण करवाया था। मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह के समय का प्रसिद्ध कवि था और उन्होंने अनेक काव्यों की रचना की, जिसमें पद्मावत हो गया, अखरावट हो गया, आखिरी कलाम हो गया, ये महत्वपूर्ण है। शेरशाह ने एक दान विभाग का भी गठन किया था और इस विभाग द्वारा जगह जगह लंगर बनवाए जाते थे, जिसमें जरूरतमंद लोगों को मुफ्त भोजन दिया जाता था। और शेरशाह ने पाटलिपुत्र को पटना नाम दिया था। उसने कन्नौज में शेरशाह शेरसूर नामक नगर बसाया था। बिहार के सासाराम में एक झील में ऊंचे चबूतरे पर निर्मित उसका मकबरा हिंदू मुस्लिम संस्कृति का समन्वय माना जाता है। और कनिंघम ने शेरशाह के मकबरे को ताजमहल से भी सुंदर कहा है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है वनडे एग्जाम का, फेवरेट क्वेश्चन माना जाता है कि जो शेरशाह सूरी था इसका मकबरा कहाँ है, तो बिहार के सासाराम में है, ठीक है, सहसाराम में, सासाराम भी कह देते। अब बात आती है शेरशाह शेरशाह के शेरशाह के उत्तराधिकारियों की। इसके उत्तराधिकारी किस तरह के हुए? शेरशाह की मृत्यु के बाद अमीरों ने जलाल खां को सुल्तान घोषित किया। किसे? जलाल खां को। वह इस्लाम शाह की उपाधि के साथ गद्दी पर बैठा था। ये क्वेश्चन भी कई बार परीक्षा में पूछ लिया है कि शेरशाह के उत्तराधिकारी का नाम बताना है। अगर ऑप्शन में जलाल खां दिया गया है तब उस पर आप लोग टिक कर दीजिएगा, और उसकी जगह अगर इस्लाम शाह दिया गया तो इस्लाम शाह को भी आप लोग टिक कर सकते हैं। और उसने 1545 तक शासन किया और इसना इसका अपना भाई आदिल खान से संघर्ष होता है और आदिल खां ने भागकर पन्ना में शरण ली और पंजाब के सूबेदार आजम खां से नियाजी के विद्रोह का दमन किया, सुजात खां के विद्रोह का दमन किया और इसकी मृत्यु के बाद इसका पुत्र फिरोज खां, इसके पश्चात मोहम्मद आदिल आदि ने पंद्रह सौ तिरपन से लेकर 1555 तक शासन किया। अफगानों के आपसी गृह युद्ध के कारण हुमायूं ने उन्हें पराजित कर पुनः दिल्ली की गद्दी पर अधिकार कर लिया। फिर आप सभी जानते हैं कि हम लोग वापस मुगल साम्राज्य में चलते हैं और हुमायूं के बारे में बात कर चुके थे। अब बात करते हैं अकबर के बारे में, क्योंकि हुमायूं के बाद आप देखते हैं कि अकबर का शासन आता है तो ये 1542 से लेकर 1605 तक रहता है।
हुमायूं के निर्वासन काल में अमरकोट सिंध के राजा बीर साल के यहाँ जब हुमायूं ने शरण ली, जब आपने देखा है कि शेरशाह सूरी से हार गया, तब 15 अक्टूबर 1542 को वहाँ अकबर का जन्म होता है और उसकी माता का नाम हमीदा बानो बेगम था। किसकी? अकबर की। अकबर अपने जन्म के प्रारंभिक वर्षों में चाचा अस्करी हुमायूं का भाई के संरक्षण में रहा, फिर वह चाचा कामरान की कैद में रहा और हुमायूं जब राज्य प्राप्ति के उद्देश्य से भारत आया तब उसका संघर्ष कामरान से हुआ। युद्ध के दौरान जब हुमायूं की तोपें कंधार पर गोले बरसा रही थी तो उस समय कामरान ने अकबर के किले की दीवार पर लटका दिया था। यानी कि आप देखिए कि हुमायूं से बचने के लिए उसने आगे किसे कर दिया? हुमायूं के बेटे को, अकबर को। और किंतु सौभाग्य से वह बच जाता है। और इससे पहले 1546 में एक बार अकबर अपने माता पिता से मिला था और यहीं पर उसका नामकरण जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर रखा गया था। तो इसका अकबर का वास्तविक नाम अगर आपसे पूछे तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। हुमायूं द्वारा जन्म प्राप्ति के पश्चात अकबर ने बाल्यकाल में ही गजनी और लाहौर के सूबेदार के रूप में कार्य किया था और अपने पिता की मृत्यु के समय अकबर केवल चौदह वर्ष का था। वह बैरम खां के संरक्षण में था। तो आप सोचिए कि शासक बन जाता है और पिता के बाद पुत्र ही बनता था। हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर पंजाब में सिकंदर सूर से युद्ध कर रहा था और हुमायूं की मृत्यु का समाचार सुनकर पंजाब के गुरुदासपुर जिले के कालानौर नामक स्थान पर 14 फरवरी 1556 में मिर्जा अबुल कासिम ने अकबर का राज्याभिषेक किया। जैसे ही पिता की मौत होती है उसकी खबर मिलती है, अकबर का राज्याभिषेक हो जाता है। शासन बनने के बाद, शासक बनने के बाद 1556 से 1560 तक अकबर बैरम खां के संरक्षक में रहता है और अकबर के लिए सर्वप्रथम संकट मोहम्मद आदिल शाह सूर से उपस्थित था और किया था। और 1556 में अकबर ने बैरम खां को अपना वकील यानी कि वजीर नियुक्त कर उसे खान ए खाना की उपाधि प्रदान की थी। और वास्तव में अकबर की प्रारंभिक स्थिति को सुदृढ़ करने में बैरम खां का सबसे बड़ा हाथ था, जो फारस के सिया संप्रदाय से संबंधित था। कौन? बैरम खां। पानीपत का द्वितीय युद्ध आप सभी जानते हैं कि 5 नवंबर 1556 में होता है और वास्तविक रूप से अकबर के वकील और संरक्षक बैरम खां और मोहम्मद आदिल सूर के वजीर और सेनापति हेमू, जिसने दिल्ली पर अधिकार कर स्वयं को स्वतंत्र शासक घोषित घोषित कर विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, के बीच हुआ था। इसमें आप देखेंगे कि अकबर तो इसमें शामिल हुआ ही नहीं। अकबर का जो आप देखिए कि कौन था, वकील संरक्षक था बैरम खां, उसने इसमें भाग लिया। समझ रहे हैं आप लोग? तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है वैसे, लेकिन नाम किसका रहेगा? अकबर का रहेगा, क्योंकि एक तरह से शासक तो वही था। हेमू विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाला चौदहवां शासक था। पानी के पद के युद्ध में हेमू पराजित हुआ। क्या हुआ? पराजित हुआ। अकबर की मृत्यु के समय मुगल साम्राज्य इस तरह से था। देखिए इतने बड़े क्षेत्र में शासन किया था किसने? अकबर ने। देख लीजिए आप लोग, कंधार, अफगानिस्तान, काबुल, गजनी, पंजाब, दिल्ली, परगना, समझ रहे हैं? एक बड़े हिस्से पर आप देखिए अकबर ने शासन किया। पानीपत की विजय के पश्चात अकबर ने आगरा में प्रवेश किया, जो एक बार फिर से मुगल राजधानी बन गया। आगामी चार वर्षों में बैरम खान ने हिंदुस्तान के विभिन्न भागों में अफगान सत्ता को कुचल डाला और बैरम खां के हाथों में शक्ति के संकेंद्रण, उसके अहंकार तथा निरंकुशता के कारण 1560 में उसका पतन हो गया। अकबर को, अकबर जब 18 वर्ष का था तो अपनी स्थिति को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए स्वयं अधिकारों का प्रयोग करने लगा। क्या करने लगा? प्रयोग करने लगा। एक तरह से अब बड़ा हो गया अकबर। साम्राज्य के विस्तार की अगर हम लोग बात करें अकबर के समय की, तो साम्राज्य विस्तार के संदर्भ संदर्भ में अकबर ने सबसे पहला आक्रमण 1561 में मालवा के शासक बाज बहादुर के ऊपर किया था और इस युद्ध में बाज बहादुर की पत्नी रूपमती ने जहर खाकर अपने सतीत्व की रक्षा की थी। उस समय क्या रहता था कि आप देखिए कि पति अगर मर जाता है तो पत्नी या तो आग में जल जाती थी या किसी तरह से मर जाती थी, क्यों क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फिर क्या होता था कि वो पत्नी को उस राजा से शादी करनी पड़ती थी जो हार जाता था, या वो ज़बरदस्ती शादी कर लेता था, तो ये यही रहता था। और 1561 में ही अकबर ने चुनार का किला भी जीता था। 1564 में अकबर ने गोंडवाना के गढ़ कटंगा राज्य को जीता था, जिसकी राजधानी जबलपुर के पास स्थित चौरागढ़ थी और इसकी शासिका महोबा की चंदेल राजकुमारी दुर्गावती थी। आप सभी लोगों ने पढ़ा भी होगा। गढ़ कटंगा की प्रसिद्ध हिंदू राज्य की स्थापना अमनदास ने की थी और गढ़ कटंगा राज्य को बाद में संग्राम शाह के छोटे बेटे चंद शाह को लौटा दिया गया था। अकबर ने इसके बाद राजपूतानों को जीतने का प्रयास किया। क्या किया? जीतने का प्रयास किया था और इस सिलसिले में उसने सबसे पहले आमेर को वैवाहिक संबंधों द्वारा मिलाया। यानी कि आप देखिए कि आज भी आप देखते हैं राजनीति में एक एक नेता अपनी बेटी बेटी की शादी दूसरे राजनेता से करते रहते हैं अपनी राजनीतिक रोटियां सेंकने के लिए, समझ रहे हैं आप लोग। और इसी तरह उस समय भी हुआ, इन्होंने विवाह करके भी राज्यों को कुछ मिलाया कि अब आप, आप सोचिए कि इन्होंने आमेर से अगर विवाह कर लिया कि हाँ वहाँ की किसी राजकुमारी से, तो आप सोचिए कि वो दहेज में एक तरह से इन्हें मिल गया, या इनके संरक्षक में ही रहेगा वो, इनके विरोध तो विरोध में तो नहीं जाएगा, विरोध में। आमेर का शासक भारमल बिहारीमल पहला राजपूत राजा था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी। किसने? भारमल ने। 1526 में जब अकबर अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर जियारत करने गया तो मार्ग में राजा भारमल ने उससे मिलकर अपनी पुत्री हरकाबाई से विवाह का प्रस्ताव रखा और पंद्रह में अकबर ने चित्तौड़ के किले का घेरा डाला। उदय सिंह ने सामंतों की सलाह पर किले का भार जयमल और फत्ता फतेह सिंह को सौंपकर स्वयं जंगलों में छिप गया। चित्तौड़गढ़ का किला मध्य राजस्थान का प्रवेश द्वार माना जाता था और चित्तौड़गढ़ के किले में हुआ कत्ल कत्लेआम ऐसा पहला और अंतिम अवसर था जब अकबर ने कत्लेआम करवाया था, जो अकबर के नाम पर एक बड़ा धब्बा भी माना जाता है। अकबर जयमल और फत्ता की वीरता को से इतना प्रभावित हुआ कि इन दोनों वीरों को की हाथी पर सवार प्रतिमाओं को आगरे के किले के मुख्य द्वार पर स्थापित करवाया था इसने।
अकबर ने चित्तौड़गढ़ की विजय के उपलक्ष्य में फतेहनामा जारी किया था। और आप देखेंगे 1527 में अकबर ने 1567 में देखिए अकबर ने गुजरात पर आक्रमण किया और जिसका कारण इसकी समृद्धि एवं विश्व व्यापार का प्रमुख प्रमुख केंद्र स्थल हो, होना था। और अपने गुजरात अभियान के दौरान ही अकबर ने अपने पहली बार समुद्र के दर्शन किए थे। किसके? समुद्र के दर्शन किए थे इसने। ये पंद्रह याद रखिएगा आप लोग, 1571 में गुजरात पर इसने आक्रमण किया था, ठीक है, 1571 और बहत्तर में, ये जरूर याद रखिएगा। डेट कभी-कभी क्या रहता है, मिस्टेक हो जाती है, छप जाती है। 1571 बहत्तर में, अब 27 कहाँ से आएगा आप सभी जानिए। और इसने समुद्र के दर्शन किए, पहली बार पुर्तगाली व्यापारियों से इसकी भेंट होती है। स्मिथ महोदय ने 1527 में 1527 ईस्वी में गुजरात के द्वितीय अभियान को ऐतिहासिक दूरगामी दूरगामी अभियान कहा। और अकबर ने अपने गुजरात विजय की स्मृति में राजधानी फतेहपुर सीकरी में एक बुलंद दरवाजा का बनवाया था। ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि जो फतेहपुर सीकरी में सिख सीकरी में बुलंद दरवाजा किसके उपलक्ष्य में बना था? गुजरात विजय के उपलक्ष्य में एक तरह से। 1576 में अकबर ने दाऊद खां की पराजित कर उत्तर भारत से अंतिम अफगान शासक का अंत कर दिया। और अकबर ने 1581 में काबुल पर अधिकार करके अपनी सौतेली बहन एवं काबुल के शासक हाकिम मिर्जा की बहन बख्तुनिसा को काबुल काबुल का गवर्नर बना दिया। यह पहला अवसर था जब किसी भारतीय शासक ने काबुल के ऐतिहासिक नगर में कदम रखा था। कंधार प्रांत भी सर्वप्रथम अकबर के समय में पंद्रह सौ पंचानवे में मुगल आधिपत्य में आया था और 1561 में का वर्ष अकबर के शासनकाल का सर्वाधिक संकटपूर्ण वर्ष था। और अकबर ने दक्षिण भारत में भी अपने साम्राज्य का विस्तार किया। उसकी दक्षिण नीति मूल रूप से साम्राज्यवादी थी। अकबर ने दक्षिण के राज्यों में खानदेश, अहमदनगर, असीरगढ़ को जीता। खानदेश एक प्रकार से दक्षिण का प्रवेश द्वार भी माना जाता था। अकबर ने अहमदनगर पर 1600 में अधिकार कर लिया और अकबर ने अहमदनगर के बहादुर शाह चांद बीबी संरक्षका से संधि के फलस्वरूप बरार का प्रवेश अथवा बहुत सारी भेंट प्राप्त की उसने। और इसी युद्ध के दौरान मुगल सर्वप्रथम मराठों के संपर्क में आए थे और 1601 में अकबर ने अपने अंतिम आक्रमण में असीरगढ़ के किले को जीता और कहा जाता है कि अकबर ने असीरगढ़ का किला सोने की कुंजियों से खुलवाया था, सोने की चाबियों से, ठीक है। फिर आप देखिए कि अकबर के अकबर के सैन्य अभियान देख लीजिए आप लोग, एक क्रम हो गया, एक काल हो गया, हारने वाला शासक, मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था, मालवा। लेकिन आप देखिए नेतृत्व किसी ने भी किया हो लेकिन नाम किसका रहता है, अकबर का दे देते हैं। मालवा ये पंद्रह सौ इकसठ की बात है। बाज बहादुर उजबेग यहाँ का शासक था और ये हारा हारा था। और मुगलों की तरफ से नेतृत्वकर्ता कौन था, आदम खां और पीर मोहम्मद अब्दुल्ला खां और आसफ खां। ये चुनार का था उन पंद्रह सौ इकसठ में और आसफ खां ने नेतृत्व किया था। फिर गोंडवाना ये पंद्रह सौ चौंसठ की बात है, वीर नारायण और संरक्षिका दुर्गावती और आसफ खां ने नेतृत्व किया था इसका। राजपूताना राज्य आमेर ये पंद्रह सौ बासठ की बात है, भारमल ने स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार की थी। मेड़ता ये आप देखेंगे पंद्रह सौ बासठ की बात है, जयमल जयमल मेवाड़ के अधीन जागीरदार था और मुगलों की तरफ से आप देखेंगे सरफुद्दीन इसका नेतृत्व कर रहे थे। मेवाड़ पंद्रह सौ पंद्रह सौ अड़सठ में उदय सिंह जयमल का पुत्र था ये यहाँ का शासक, और अकबर ने स्वयं इसमें मतलब आप सोचिए कि मुगल सेना का नेतृत्व किया था। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में, इसे भी याद रखिएगा, महाराणा प्रताप यहाँ की नेतृत्व करता थे और आसफ खां मानसिंह इस मुगल सेना का नेतृत्व कर रहे थे। रणथंभौर पंद्रह सौ उनहत्तर की बात है, सूरज सू, सूरजन रायहाड़ा एक तरह से आप देखिए नेत और कि मुगल सेना की तरफ से भगवान दास और अकबर इस युद्ध में शामिल हुए थे। कलिंजर ये पंद्रह सौ उनहत्तर की बात है, रामचंद्र शासक था यहाँ का, मजनू खां मुगल सेना की तरफ से नेतृत्व कर रहा था। मारवाड़ पंद्रह सौ सत्तर की बात है, चंद्रसेन मालदेव का पुत्र था ये और स्वेच्छा से इसने अधीनता स्वीकार की थी। जैसलमेर पंद्रह सौ सत्तर की बात है, हर राय यहाँ का शासक था और अधीनता इसने स्वेच्छा से स्वीकृति स्वीकृत किया था। बीकानेर आप देखेंगे कि पंद्रह सौ सत्तर की बात है, राय कल्याणमल इसका शासक था, इसने भी स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली थी। यानी इन्होंने युद्ध ही नहीं किया, इन्होंने अपनी एक तरह से अपनी इच्छा से अपनी अकबर की स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली। गुजरात पंद्रह सौ इकहत्तर की बात है, मुजफ्फर खां तृतीय यहाँ का शासक था। खान आजम मिर्जा अजीज अजीज कोका मुगल सेना की तरफ से लड़ रहा था। द्वितीय आक्रमण पंद्रह सौ बहत्तर में मिर्जा हुसैन मिर्जा द्वारा और अकबर स्वयं इस युद्ध में शामिल हुए थे। बंगाल एवं बिहार पंद्रह सौ चौहत्तर छिहत्तर की बात है, दाऊद खां इसका नेतृत्व इस तरफ से था और मुंसीफ मुगलों की तरफ से था। काबुल पंद्रह सौ इकसठ पंद्रह सौ इक्यासी, काबुल पर पंद्रह सौ इक्यासी में यहाँ का शासक था हकीम मिर्जा और अकबर की तरफ से मानसिंह और अकबर दोनों ने इसका इसमें भाग लिया था। कश्मीर पंद्रह सौ छियासी यूसुफ खां और याकूब खां इसका नेतृत्व करता थे इस तरफ से, और मुगलों की तरफ से अकबर की तरफ से कासिम खां और भगवान दास थे। सिंध पंद्रह सौ इक्यानवे जानी बेग इसके यहाँ के शासक थे। अब्दुल रहीम खान खाना अकबर की तरफ से थे। उड़ीसा पंद्रह सौ नब्बे इक्यानवे निसार खां यहाँ के शासक था। मानसिंह ने ए, क्या किया था? मानसिंह अकबर की तरफ से लड़ा था। बलूचिस्तान पंद्रह सौ पंचानवे में पन्नी अकवा अफगान यहाँ का शासक था। मीर मासूम अकबर की तरफ से लड़ रहा था। कंधार पंद्रह सौ पंचानवे मुजफ्फर हुसैन इस यहाँ का शासक था और मुगल सूबेदार साहेबेग की स्वेच्छा से किला इसने सौंप दिया था। खानदेश, खानदेश आप देखेंगे पंद्रह सौ इक्यानवे में अली खां इसका यहाँ का शासक था। स्वेच्छा से इसने भी स्वीद अधीनता स्वीकार कर ली थी। अहमदनगर पंद्रह सौ संतानवे से सोलह सौ की बात है और बहादुर निजाम शाह चांद बीबी संरक्षिका थी यहाँ की और अकबर की तरफ से शाहजहाँ शाहजादा मुराद और अब्दुल रहीम खान खाना नेतृत्व करता थे। असीरगढ़ सोलह सौ एक की बात है, मीर बहादुर यहाँ का शासक था। यह अकबर की अंतिम विजय थी, अकबर ने इसमें भाग लिया था। दक्षिण भारत विजय का उद्देश्य एक अखिल भारतीय भारतीय साम्राज्य की स्थापना करना था। पुर्तगालियों को समुद्र तक वापस धकेलना था दक्षिण भारत की विजय का उद्देश्य। ठीक है, अकबर के समय कुछ विद्रोह भी हुए, इन्हें भी याद रखिएगा। अकबर के समय पंद्रह सौ चौंसठ में उज्बेकों ने विद्रोह किया था और यह अकबर के समय का पहला विद्रोह था। और पंद्रह सौ छियासी में अफगान बलूचियों ने विद्रोह कर दिया और इसी विद्रोह के दौरान बीरबल की मृत्यु हो गई थी। तो जरूर याद रखिएगा, अकबर बीरबल की कहानी आप लोगों ने बचपन में बहुत पढ़ी होगी। तो अठारह पंद्रह सौ छियासी में अफगान बलूची बलूचिस्तियों ने जो विद्रोह किया था, इसी विद्रोह के दौरान बीरबल की मौत हो गई थी। पंद्रह सौ निन्यानवे में शाहजादा सलीम ने पुर्तगालियों के साथ षड्यंत्र कर स्वयं को शासक घोषित किया। सलीम के ही इशारे पर ओरछा के बुंदेला सरदार बीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की हत्या कर दी थी। और पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दीघाटी के युद्ध में अफगान सरदार हाकिम खां महाराणा प्रताप की ओर से लड़ा था और हल्दीघाटी के युद्ध के बाद राणा ने अपनी राजधानी छावंद चौवड़ को बनाया था। अकबर द्वारा किए गए कुछ उदारवादी काम भी हैं। अपने अकबर ने अपने शासनकाल में बहुसंख्य बहुसंख्यक हिंदू प्रजा को सहानुभूति प्राप्त करने और जनता की भलाई और साम्राज्य की स्थायी स्थायित्व के लिए अनेक कार्य किए। पंद्रह सौ बासठ में उसने एक आदेश पारित किया और युद्ध के दौरान बंदी बनाए गए लोगों को दास न बनाया जाए। दूसरे वर्ष आप देखेंगे पंद्रह सौ तिरसठ में उसने तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया। पंद्रह सौ चौंसठ में उसने जजिया कर समाप्त कर दिया और उसने संस्कृत तथा अन्य कृतियों का फारसी में अनुवाद भी करवाया करने के लिए अनुवाद अनुवाद विभाग खोला था। अकबर ने हिंदू मुसलमानों के लिए साम्राज्य के समस्त पदों द्वारा समान रूप से खोल दिए। उसने हिंदू भावनाओं के प्रति अत्यधिक सम्मान भी प्रकट किया। गौमांस के प्रयोग का उसने रोक लगा दी। आज आप लोग गाय गाय की हत्या की बात करते हैं ना, गाय के मांस खाने की रोक की बात करते हैं ना, ये आप सोचिए अकबर ने पहली बार कदम उठाया, आप सोचिए।
अकबर मुस्लिम था और फिर भी उसने इस तरह का आप सोचिए हिंदुओं की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए बाद में पंद्रह सौ तिरासी में विशेष अवसरों पर कति पर पशुओं की हत्या को उसने निषेध कर दिया। हिंदुओं को संतुष्ट करने के लिए अकबर हिंदुओं के त्योहारों में सम्मिलित होता था। उसने बाल विवाह, सती प्रथा को हतोत्साहित किया, विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहन देकर सामाजिक सुधारों को बढ़ाने का प्रयास किया। उसने विवाह के लिए धर्म परिवर्तन का भी निषेध किया और अपने राजपूत पत्नियों को अपने धर्म के अनुसार व्यवहार करने की अनुमति देकर स्वयं उस आदर्श का अनुकरण किया और उसने राजपूत नीति में परिवर्तन किया। अकबर की राजपूत नीति का उद्देश्य साम्राज्य के स्थायित्व के लिए राजपूतों की सहानुभूति प्राप्त करना था इसका। और अकबर के शासनकाल में कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, ये भी देख लीजिएगा। पंद्रह सौ साठ बासठ की बात है, पर्दा शासन, पेटीकोट सरकार का अस्तित्व अकबर की धाय माँ मा, माहम अनंग, अनंगा अनगा, उसके पुत्र आदम खां और पुत्री जीजी अनगा। फिर पंद्रह सौ बासठ में दास पिता का अंत करता है, एक पूछ लेता है, डेट भी पूछ लेता है कई बार। पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया, प्रयाग और बनारस आदि तीर्थ स्थानों पर। पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर समाप्त कर दिया। पंद्रह सौ इकहत्तर में फतेहपुर सीकरी की स्थापना प्यारू बहाउद्दीन ने तैयार किया था। पंद्रह सौ पचहत्तर में फतेहपुर सीकरी में इबादत खाने का निर्माण करवाया। पंद्रह सौ अड़सठ में पंद्रह सौ अठहत्तर में इबादत खाने को सभी धर्मों के लिए खोला गया और यह धर्म संसद बना। पंद्रह सौ उन्यासी में मजहर महजर या तथाकथित अमोघत्व की घोषणा की। पंद्रह सौ बयासी में तोह तोहिदे इलाही का की घोषणा की। पंद्रह सौ तिरासी में कुछ निश्चित दिनों पर पशुवध निषेध। पंद्रह सौ चौरासी में गुजरात विद्रोह दबाने के कारण अब्दुल रहीम खान को खान खाना की उपाधि धारण की, उपाधि दी इसने। पंद्रह सौ पचहत्तर क्षेत्र में संपूर्ण साम्राज्य बारह सूबों में बांटा गया। दक्षिण विजय के बाद संख्या ये पंद्रह हो गई थी। पंद्रह सौ बयासी में टोडरमल द्वारा दहशाला प्रणाली लागू की। पंद्रह सौ तिहत्तर चौहत्तर में गुजरात विजय के बाद मनसबदारी प्रथा आरंभ की। पेड़ा अब्बा सही से प्राप्त हुई थी। अगर अब अकबर की धार्मिक नीति की बात करें तो अकबर की उदार धार्मिक नीति एक संश्लिष्ट प्रक्रिया की उपज थी। उसकी धार्मिक नीति के विकास की एक लंबी पृष्ठभूमि है। अकबर को विरासत में उदार मुगल मंगोल परंपरा मिली। बाबर और हुमायूं सिया साम्राज्य के संपर्क में रहे थे और उनका सहयोग प्राप्त किया था। अपनी मृत्यु के समय बाबर ने हुमायूं को यह सुझाव दिया था कि तुम हिंदुओं के धार्मिक विश्वास में दखल मत देना। और आप देखिए, जब भी किसी ने दखल दिया उसका पतन होना निश्चित रहता है। और इसीलिए कहते हैं कि आप जिस भी धर्म से हैं अपने धर्म को मानिए, आप लोग दूसरे धर्म का सम्मान करिए, ठीक है। फिर अकबर का जन्म भी अमरकोट के राजपूत परिवार में होता है और अकबर के गुरु अब्दुल लतीफ़ सिया थे और धर्म के मामले में काफ़ी उदार भी थे। अकबर स्वयं भी अपने स्वभाव से जिज्ञासु एवं रचनात्मक रचनात्मक मस्तिष्क से युक्त था। उसने स्वयं ही भी हिंदुस्तानी समाज को समझने का प्रयत्न किया।
और उसके व्यक्तित्व पर भक्ति और सूफी आंदोलन समन्वित संस्कृति का प्रभाव भी देखा जा सकता है। फिर उसके समक्ष अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक जैसे शासकों के भी उदाहरण हैं जिन्होंने राजनीति में को धर्म से पृथक करने का प्रयत्न किया था। इसके अतिरिक्त अकबर एक संयुक्त अमीर वर्ग का निर्माण करने के लिए भी इच्छुक था इच्छुक था और इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए राजनीति को धर्म के प्रभाव से मुक्त करना आवश्यक था। और आज भी तो आप कहते हैं कि धर्म को राजनीति से दूर ही रखिए, लेकिन ये दुर्भाग्य कहिए भारत का कि आज आप देखिए धर्म के नाम पर ही राजनीति होती है। अकबर की धार्मिक नीति के समय के साथ विभिन्न परिवर्तन देखने को मिले, इस कारण उसकी धार्मिक नीति को विविध चरणों में बांटा जा सकता है। इसमें आप देखेंगे कि प्रथम चरण देख लीजिए 1556 से लेकर 1573 तक अकबर एक रूढ़िवादी सुन्नी मुसलमान था और अब्दुल अब्दुल नबी एवं मोहम्मद सुल्तानी जैसे रूढ़िवादी उलमाओं के प्रभाव में था, किंतु फिर भी उसने राज्य की नीति में धार्मिक उदारता की नीति अपनाई। यही वह काल था जब पंद्रह में दास प्रथा पर पाबंदी, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, पंद्रह में जजिया कर की समाप्ति की और इस प्रकार उसने हिंदुओं की धार्मिक अपंगता को दूर करने का प्रयास किया। दूसरा चरण पंद्रह से उन्यासी तक रहता है और अकबर का रुझान रहस्यवादी चिंतन की प्रति बढ़ता गया। उसकी उसकी इस धार्मिक और आध्यात्मिक रुचि के परिणाम स्वरूप पंद्रह में अकबर ने इस्लाम धर्म के मर्म को समझने के लिए फतेहपुर सीकरी में एक इबादत खाना का निर्माण कराया और इस इबादत खाने में इस्लाम धर्म में पर चर्चा आरंभ हो गई और 1578 में अकबर ने इबादत खाने का दरवाज़ा सभी धर्मों के लिए खोल दिया था, जिसमें इस्लाम धर्म के साथ साथ हिंदू, जैन, ईसाई, यहूदी, पारसी आदि सभी धर्मों के धर्माचार्य ने हिस्सा लिया था। अकबर की धार्मिक नीति के विकास में इबादत खाने के प्रयोग की महत्वपूर्ण भूमिका रही और इससे से अकबर को दो लाभ हुए। प्रथम, वह विभिन्न पंथों विभिन्न पंथों क्या रहा विभिन्न पंथों के मर्म को समझ सका और इस निष्कर्ष पर पहुंचा कि सभी पंथों का सार लगभग एक है। दूसरा, उसमें मुस्लिम उलेमा वर्ग की कट्टरता को देखा और उसने उसमें से आगे बढ़ जाने का निश्चित किया। यही राजा का कर्तव्य भी रहता है। अकबर की इन उदारवादी नीतियों के परिणामस्वरूप उसे काफिर करार देकर पंद्रह में उसके खिलाफ फतवा भी जारी किया गया था। इस कारण पंद्रह में अकबर ने दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए। प्रथम, जून उन्नीस पंद्रह में फतेहपुर सीकरी की जामा मस्जिद में स्वयं अपने नाम से खुतबा पढ़ा और इसका प्रतीकात्मक अर्थ था कि अकबर राजत्व को प्रत्यक्ष रूप से देवत्व से जोड़ने का प्रयास कर रहा था, अर्थात उलेमा वर्ग को दरकिनार करने की कोशिश कर रहा था। फिर सितंबर पंद्रह में उसने मजहरनामा की घोषणा की और जिसके अनुसार कुरान के किसी सिद्धांत की व्याख्या को लेकर यदि मुज मुजद्दिदों में मतभेद है तो सम्राट को किसी एक व्याख्या को चुनने का अधिकार होगा तथा प्रजा एवं देश हित में बादशाह कोई भी कानून जारी कर सकता था, बशर्ते वह कुरान विरोधी ना हो। मजहरनामा का प्रारूप शेख मुजाब मुबारक ने तैयार किया था। इसमें तो और बुल बुल बुलले हैग ने इसे अचूक आज्ञा आज्ञापत्र कहा। मजहरनामा जारी होने के बाद अकबर ने सुल्तान ए आदिल या इस इमाम ए आदिल की उपाधि धारण की। इसे दस्तावेज में उसे आमिर उल मुमिनीन कहा गया और मजहरनामा की घोषणा के बाद उलेमाओं के अधिकार सम्राट को प्राप्त हो गए। और इबादत खाने में आमंत्रित धर्माचार अगर हिंदू धर्म में देखेंगे देवी एवं पुरुषोत्तम, जैन में हरि विजय सूरी, जिनचंद सूरी, विजय सेन सूरी और शांतिचंद इत्यादि थे। पारसी में दस्तूर मेहरजी राणा, ईसाई धर्म में एका बीबा और मुंशी रात। पंद्रह सौ उन्यासी में के बाद अकबर के विरुद्ध होने वाले उमरा उलेमाओं के विद्रोह ने यह सिद्ध कर दिया कि उसकी यह नीति कारगर नहीं रही और अकबर ने वैकल्पिक नीति अपनाई और राजनीति में धर्म के प्रभाव को कम करने और विभिन्न वर्गों और नस्लों के लोगों को कुछ खास कार्यक्रमों में से जोड़ने का प्रयास किया। अकबर द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही को हम इस संदर्भ में देख भी सकते हैं। और अकबर ने पंद्रह सौ बयासी में दीन इलाही या तौहीद ए इलाही देवी एकेश्वर के रूप में प्रसिद्ध धार्मिक व्यवस्था का प्रवर्तन किया। इसका कोई सुस्पष्ट नीति शास्त्र या दर्शन नहीं था, लेकिन इसके लिए एक परमात्मा में विश्वास करना आवश्यक था। आज भी तो आप लोग कहते हैं कि एक ही भगवान होता है। इसमें सामाजिक सुधार के कुछ सिद्धांत के साथ दस सद्गुणों के व्यवहार का निर्देश देने वाली एक आचार संहिता शामिल थी। ईश्वर की एकता में विश्वास करने के अतिरिक्त इसमें किसी धर्म की कोई विशेषता शामिल नहीं थी और वस्तुतः इसमें अकबर ने विश्व के समस्त महान धर्मों की अच्छी, सच्ची एवं सुंदर विशेषताओं को शामिल करके सत्यम शिवम सुंदरम को मूर्त रूप दिया था। और इस नवीन संप्रदाय का प्रवाह प्रधान पुरोहित अबुल फजल था और हिंदुओं में केवल महेश्वर दास बीरबल ने इसे स्वीकार किया। याद रखिए, बीरबल का नाम क्या था? महेश दास था। जेसुइट पादरी बारटोली ने दीन इलाही के बारे में कहा था, यह विभिन्न तत्वों का सम्मिश्रण था जो अंशतः मोहम्मद की कुरान, ब्राह्मणों के धर्म ग्रंथों तथा एक हद तक ईसा मसीह की इंजील से लिया गए थे। और विंसेंट स्मिथ के अनुसार दीन इलाही अकबर की भूल का स्मारक था, बुद्धिमानी का नहीं। तो ये भी याद रखिएगा। और इसके अलावा अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी में एक नए कैलेंडर इलाही संवत की भी जारी किया था। पंद्रह सौ तिरासी में पहले अकबर की मुद्राओं पर कलमा और खलीफाओं का विवरण अंकित होता था, किंतु पंद्रह सौ तिरासी में तिरासी ईस्वी के बाद उस पर सूर्य और चंद्रमा की महिमा का बखान करने वाले पद अंकित किए जाने लगे। अकबर ने जैन धर्म के आचार्य हरविजय सूरी को जगत गुरु और जिनचंद सूरी को युग प्रधान की उपाधि दी थी। पारसी धर्म के प्रभाव के कारण अपने उसने अपने दरबार में 24 घंटे अग्नि प्रज्वलित करने का आदेश दिया था। अकबर ने झरोक दर्शन, तुलादान, पायपोस जैसी पारसी परंपराओं को आरंभ किया। अकबर ने सिखों के तीसरे गुरु अमरदास से भेंट की और उनकी पुत्री के नाम कई गांव भी प्रदान किए। अकबर ने सिख गुरु रामदास को 1577 में 50 बीघा जमीन दी, जिसमें एक प्राकृतिक तालाब भी था। यहीं पर कालांतर में अमृतसर नगर देखते हैं बसा और स्वर्ण मंदिर का निर्माण भी यहीं हुआ उसी जमीन पर। अकबर की अगर आप लोग प्रशासनिक सुधार देखना चाहें तो अकबर ने अपना साम्राज्य के स्थायित्व के लिए एक सुदृढ़ राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था का प्रतिपादन किया। उसने प्रशासन के क्षेत्र में निरंतर प्रयोग किए। अकबर ने मुगल कालीन भारत को एक राजभाषा फारसी, एक सी प्रशासनिक व्यवस्था, मुद्रा प्रणाली और माप तौल की समान व्यवस्था प्रदान की। पंद्रह सौ बयासी में राजस्व मंत्री टोडरमल के निर्देश में संपूर्ण भू राजस्व व्यवस्था को नया रूप भी प्रदान किया। फिर आप देखेंगे टोडरमल द्वारा प्रचलित लगान व्यवस्था को टोडरमल बंदोबस्त या जब्ती व्यवस्था कहा जाता था, जो भूमि की पैमाइश और उत्पादकता के आधार पर भूमि के वर्गीकरण पर आधारित थी। यह लगान व्यवस्था के क्षेत्र में एक अभिनव प्रयोग था और उसी वर्ष पंद्रह सौ बयासी में राजस्व अधिकारियों के निर्देशन के लिए दस्तूर उल अमल को प्रसारित किया। और इससे पहले 1575 में अकबर ने संपूर्ण मुगल साम्राज्य को बारह सूबों या फिर प्रांतों में विभाजित किया था और दक्षिण विजय के पश्चात ये सूबों की संख्या पंद्रह हो गई थी और प्रत्येक सूबे को सरकारों तथा सरकारों को परगनों या महालों में उपविभाजित किया हुआ था, बांटा हुआ था। सभी प्रांतों में भी एक समान प्रांतीय प्रशासन व्यवस्था की स्थापना की गई। पंद्रह सौ तिहत्तर से चौहत्तर में गुजरात विजय के उपरांत अधिकारियों को विभिन्न श्रेणियों या मनसबों में वर्गीकृत किया और अतः मनसबदारी व्यवस्था का विकास किया। यह व्यवस्था मुगल प्रशासनिक तथा सैनिक प्रशासन एवं साथ ही साथ मुगलों के अमीर वर्ग के आधार आधार थी। अकबर द्वारा दिए किए गए प्रयोगों ने संपूर्ण साम्राज्य को लाभ पहुंचाया। उसके उसके ये प्रयोग साम्राज्य के लिए मील का पत्थर भी साबित साबित हुए। अब हम लोग बात कर लेते हैं मुगल कालीन जो प्रसिद्ध महिलाएं थीं उनके बारे में भी जान लीजिए। इनसे भी क्वेश्चंस क्या रहता है, कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है। जैसे गुलबदन बेगम, ये हुमायूं नामा की रचना की थी इन्होंने। ये क्वेश्चंस अगर आपसे पूछे वन डे एग्जाम में तो आप देखिए कई तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। एक लाइन से आप देखिए, आप लोग एक लाइन पढ़ते हैं तो उसमें से दो से तीन तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। अब आप देखिए कि आपसे पूछ लेगा हुमायूं नामा की रचना किसने की थी, गुलबदन बेगम ने। और ये याद रखिए कि वह अरबी और फारसी की प्रकांड विदुषी थी।
महम महम अनंगा, ये अकबर की धाय माँ महम अनंगा ने 1560 से लेकर 1562 तक पर्दा शासन या फिर इसे आप लोग पेटीकोट सरकार के नाम से जानते हैं को चलाया था। इसने हुमायूं के साथ मिलकर दिल्ली में मदरसा ए बेगम की स्थापना भी की हुई थी। नूरजहां जहांगीर की पत्नी जुनता जुनता गुट का नेतृत्व किया और शासनकाल में बराबर का हिस्सा लिया। इसने अनेक श्रृंगार प्रसाधनों और जेवरातों जेवरातों में सुर सुरुचि सुरुचिपूर्ण परिवर्तन किया। जो आप देखते हैं कि आजकल श्रृंगार, जेवरात, सोना बड़ा प्रिय रहता है हमारे देश की महिलाओं के लिए। मुमताज महल ये शाहजहां की प्रिय पत्नी थी और यह भी श्रृंगार प्रसाधनों में और जेवरात की बड़ी विशेषज्ञ थी। और जहां आरा ये शाहजहां की बड़ी पुत्री बड़ी ही धार्मिक एवं सात्विक विचारधारा की महिला थी। उत्तराधिकार युद्ध में दारा का पक्ष लिया था और सूफी मत के कादिरी सिलसिले से प्रभावित शाहजहां के बंदी समय में यह शाहजहां के साथ रही थी। फिर आप देखेंगे जिबुन्निसा ये औरंगजेब की पुत्री थी और विद्रोही शाहजादा अकबर से पत्र व्यवहार करने के कारण औरंगजेब ने सोलह सौ उन्यासी में निर्वासित कर दिल्ली भेज दिया था। यहीं पर उसने बैतुल उल उलूम नामक पुस्तकालय की स्थापना की थी। असमत बेगम इत्र बनाने की विधि का आविष्कार किया इन्होंने और यह नूरजहां की माँ थी। तो आपसे पूछे कि इत्र बनाने की विधि का आविष्कार किसने किया था, तो असमत बेगम ने। और फिर आता है जहांगीर और इसका समय रहता है 1605 से लेकर 1627 तक। सलीम जहांगीर, अगर बचपन का नाम इसका पूछे तो सलीम था इसका नाम। इसका जन्म होता है 30 अगस्त पंद्रह में फतेहपुर सीकरी में स्थित सलीम चिस, सली, शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में आमेर जयपुर के राजा भारमल की पुत्री हरखाबाई मरियम उज्जमानी के गर्भ से हुआ था। और सलीम का पहला विवाह 1505 में आमेर के राजा भगवान दास की पुत्री पुत्री और मानसिंह की बहन मानबाई मानबाई से हुआ था। ये आप देखिए 1605 की बात होगी, ठीक है। और इसी पत्नी से खुसरो का जन्म हुआ। मानबाई को शाह बेगम का पद प्रदान किया गया था और किंतु बाद में उसने सलीम की आदतों से दुखी होकर आत्महत्या कर ली थी। सलीम का दूसरा विवाह होता है उदय सिंह मारवाड़ की पुत्री जगत गोसाई जोधाबाई से और इसी से खुर्रम, जिसे आप लोग शाहजहां के नाम से जानते हैं, इसका जन्म होता है। अकबर के दो पुत्रों दानियाल और मुराद की मृत्यु पहले ही हो गई थी और अक, अब अकबर की मृत्यु के बाद 3 नवंबर 1605 को आगरा के किले में सलीम का राज्याभिषेक हुआ था। क्या हुआ था? राज्याभिषेक हुआ था। फिर आप देखेंगे जहांगीर ने गद्दी पर बैठते ही आगरे के किले के शाहबुर्ज और यमुना नदी के किनारे खड़े पत्थर के एक खंभे के बीच न्याय की प्रसिद्ध जंजीर लगवाई थी और जिसमें आप देखेंगे साठ घंटियां थीं। किसने लगवाई थी ये न्याय की प्रसिद्ध जंजीर?
जहांगीर ने। और देश के सामान्य कल्याण तथा उत्तम प्रसाधन प्रशासन के लिए बारह घोषणाएं प्रकाशित करवाई। जहांगीर इन बारह घोषणाओं को आईने जहांगीरी कहा जाता है। और जहांगीर की बारह घोषणाओं में एक इम्मा भूमि का प्रमाणीकरण था जो वाक्यायती जहांगीरी में प्रार्थना एवं प्रशंसा के लिए दी गई भूमि के रूप में वर्णित है। फिर आप देखेंगे जहांगीर को गद्दी पर बैठते ही सर्वप्रथम 1606 में खुसरो के विद्रोह का सामना करना पड़ा था और खुसरो को सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव का आशीर्वाद प्राप्त था और इसके अतिरिक्त तो उसे मानसिंह तथा खाने आजम अजीज कोका का परोक्ष रूप से समर्थन था। खुसरो को आशीर्वाद तथा आर्थिक सहायता देने के कारण जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव पर राजद्रोह का आरोप लगाकर उन्हें फांसी की सजा दी थी। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि जो सिख गुरु थे अर्जुन देव, इन्हें कि, किसने फांसी दी थी? तो याद रखिए जहांगीर ने। गुरु अर्जुन देव की समाधि लाहौर दुर्ग के ठीक बाहर स्थित है और खुसरो और जहांगीर के बीच युद्ध जलंधर के निकट भैरावल नामक स्थान पर हुआ था, जिसमें खुसरो खां पराजित हुआ था। जहांगीर ने उसे अंधा करवा दिया और 1622 में शाहजहां ने एक हत्यारे द्वारा उसकी हत्या करवा दी थी। जहांगीर ने 1602 में अपने मित्र वीर सिंह बुंदेला द्वारा अबुल फजल की हत्या करवा दी थी। तो ये भी याद रखिएगा, अबुल फजल की हत्या किसने करवाई थी? जहांगीर ने। किससे? आप देखेंगे कि वीर वीर सिंह बुंदेला से। और उसने वीर सिंह को अपने शासनकाल में तीन हजार घुड़सवारों का मनसब भी प्रदान किया था। और फिर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि साम्राज्य विस्तार अगर हम लोग जहांगीर के समय देखें तो जहांगीर ने गद्दी पर बैठते ही 1605 में शाहजादा परवेज के नेतृत्व में एक विशाल सेना मेवाड़ विजय के लिए भेजी, लेकिन देवार दर्रे के पास युद्ध में कोई निर्णय नहीं हुआ। और इसके बाद आप देखेंगे जहांगीर ने 1608 में महाबत खां और 1609 में अब्दुल्ला खां और 1613 में खुर्रम खां के नेतृत्व में कई अभियान भी भेजे थे। फिर आप देखेंगे 1605 में राणा अमर सिंह एवं मुगलों के बीच एक संधि हो गई थी, समझौता हो गया था। 1615 में राणा और राणा और मुगलों के बीच युद्ध तब तक के लिए समाप्त हो गया जब तक औरंगजेब की धर्मांध नीतियों के कारण राज सिंह को पुनः संघर्ष करने के लिए बाध्य नहीं होना पड़ा। राणा अमर सिंह और मुगलों के बीच हुई संधि के अनुसार राणा अमर सिंह ने मुगलों का अधिक अधिपत्य स्वीकार कर लिया और राणा ने अपने पुत्र करण को मुगल दरबार में भेजा भेजना स्वीकार किया और जहांगीर द्वारा मेवाड़ का समस्त भू क्षेत्र चित्तौड़ का किला राणा को वापस कर दिया और किंतु शर्त थी कि वह चित्तौड़ के किले को सुदृढ़ नहीं करवाएगा। इस प्रकार मेवाड़ और मुगल संघर्ष समाप्त हो जाता है। और आप देखिए इनका मेन उद्देश्य क्या था कि अपने धर्म को बढ़ाना, लूटपाट करना, साम्राज्य का विस्तार करना। दक्षिण भारत में मुगलों को सबसे बड़ी बाधा अहमदनगर की योग वजीर मलिक अंबर से उपस्थित थी।
और मलिक अंबर अहमदनगर के शासक मुर्तजा निजाम शाह का प्रधानमंत्री था, पीएम था। प्रधानमंत्री के अनेक जहांगीर के अनेक अभियानों के बाद अंततः स्वयं मांडू पहुंच गया और किंतु बीजापुर के शासक की मध्यस्थता के कारण अहमदनगर और मुगलों के बीच में संधि हो गई और जहांगीर ने संधि के फलस्वरूप खुर्रम को शाहजहां की उपाधि और बीजापुर के शासक को फरजंद फरजंद पुत्र की उपाधि दी। और 1621 में जहांगीर ने अपने अपना दक्षिण अभियान समाप्त कर दिया, क्योंकि इसके बाद उसे 1623 में शाहजहां का विद्रोह, 1626 में महाबत खां के विद्रोह के कारण दक्षिण की ओर ध्यान देने का अवसर ही प्राप्त नहीं हो सका। यानी कि पहले अपने ही घर में तो निपट ले, उसके बाद आप देखेंगे कहीं दूसरी जगह आप आक्रमण करेंगे। फिर आप देखेंगे जहांगीर के राज्यकाल की एक उल्लेखनीय सैनिक सफलता 1620 ईस्वी में उत्तरी पूर्वी पंजाब की पहाड़ियों पर स्थित कांगड़ा के दुर्ग पर अधिकार करना था। जहांगीर के शासनकाल में 1622 में फारस के शाह ने कंधार मुगलों से छीन लिया और कंधार के पराभव पराभव से मध्य एशिया में मुगलों की प्रतिष्ठा पर अत्यधिक प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। लेकिन मुख्य रूप से नूरजहां गुट की राजनीति के फलस्वरूप दरबार में विद्यमान अविश्वास के वातावरण के कारण कंधार पर पुनः अधिकार करने का कोई प्रयास नहीं किया गया। नूरजहां के पिता ग्यास बेग और माता असमत बेगम फारस के रहने वाले थे, जो अकबर के काल में मुगल दरबार में आए थे। नूरजहां और जहांगीर का विवाह ग्यारह सौ पाँच, ग्यारह सौ, सोलह सौ ग्यारह में होता है। विवाह के फलस्वरूप उसे नूरजहां, पहले उसका नाम था मेहरुन्निसा, की उपाधि मिली थी और जहांगीर का नूर नूरजहां से विवाह उसके शासन की एक अत्यंत महत्वपूर्ण घटना थी, जिसके समकालीन स्थितियों पर गहरा प्रभाव डाला। नूरजहां अली कुली खां शेर अफगान की विधवा थी, जिसे कुछ इतिहासकारों के अनुसार जहांगीर ने मरवा दिया था। और यही इनका काम रहता था कि आप देखिए कि अगर किसी शासक को मरवा दिया जाता था तो उसकी जो विधवा होती थी उसी से शादी कर लेते थे। और नूरजहां की महत्वाकांक्षी औरत थी और विवाह के बाद राजधानी में उसका राजनीतिक प्रभाव बढ़ता गया। 1613 में उसे पादशाह बेगम की उपाधि प्राप्त होने से उसका गौरव बढ़ा और उसके नाम से सिक्के ढाले गए और सभी फरमानों पर सम्राट के हस्ताक्षर के साथ उसका भी उल्लिखित किया जाने लगा। और फिर आप देखेंगे नूरजहां से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण घटना उसके द्वारा बनवाया गया जुनता गुट। जुनता गुट था, जिसमें उसका पिता ग्यास बेग, माता असमत बेगम, भाई आसफ खां और शाहजहां खुर्रम सम्मिलित थे। नूरजहां के प्रभाव से उसके पिता ग्यास बेग को इत्मदौला की प्रभावशाली उपाधि और उसके भाई को आसफ खां की उपाधि मिली थी।
और उसके विवाह के एक वर्ष पश्चात आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम मुमताज महल का विवाह शाहजादा खुर्रम से तथा अपनी पुत्री शेर अफगान से उत्पन्न का विवाह 1621 में शाहजादा शहरयार से किया और इस प्रकार जुनता गुट मजबूत हुआ और इस गुट में 10 वर्षों तक व्यवहारिक रूप से मुगल साम्राज्य पर शासन किया। लेकिन दामाद शहरयार का पक्ष लेने के कारण इस गुट में फूट पड़ गई और मुगल दरबार में पहले से ही नूर जहां गुट समर्थक और उसका विरोधी गुट था, लेकिन जुनता गुट में विभाजन के परिणाम स्वरूप एक अन्य गुट बन गया। और इस काल की अनेक घटनाएं जैसे खुसरो की हत्या, महावत खां का विद्रोह, खुर्रम का विद्रोह आदि दलीय राजनीति का ही परिणाम थे। और इन घटनाओं से कंधार को पुनः विजित करने की सैनिक कार्रवाइयाँ विफल रहीं। जहांगीर के शासनकाल के अंतिम वर्ष तथा उसके बाद के एक वर्ष की सभी घटनाएं उक्त उक्त गुटों के षड्यंत्रों का ही परिणाम थी। इस प्रकार 20 अक्टूबर 1627 को जहांगीर की मृत्यु हो गई और उसे लाहौर के निकट शाहदरा नामक स्थान पर रावी नदी के किनारे दफनाया गया था। कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा। जहांगीर ने मराठों के महत्व को समझा और उन्हें मुगल अमीर वर्ग में शामिल किया। जहांगीर का सबसे बड़ा गुण उसकी न्यायप्रियता और सबसे बड़ा अवगुण उसका अत्यधिक शराब पीना था। और शराब कहते हैं ना कि अच्छे अच्छे लोगों को बर्बाद कर देता है, तो ऐसा ही नहीं के साथ भी होता है। जहांगीर ने हिजड़ों के व्यापार पर रोक लगाई। जहांगीर ने अपनी प्रेयसी अनारकली के लिए 1615 में लाहौर में सुंदर कब्र बनवाई। जहांगीर के शासनकाल में हॉकिंस 1608 से 11 ब्रिटिश कंपनी का प्रतिनिधित्व और सर थॉमस रो 1615 से 19 सम्राट जेम्स प्रथम का दूत भारत आए थे। जहांगीर ने हॉकिंस को 400 का मनसब प्रदान किया था। एक बात और बता दूं आप लोगों को, एक ही बार पहुंच लेता है कि हॉकिंस किसके समय भारत आया था, सर थॉमस किसके समय आया था, तो जहांगीर के समय। फिर आप देखते हैं कि शाहजहां आ जाता है और ये 1627 से लेकर सोलह तक रहता है। शाहजहां का जन्म अगर आपसे पूछे, शाहजहां का जन्म आप देखेंगे कि लाहौर में 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे को मारवाड़ के मोटा मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई जोधाबाई के गर्भ से हुआ था और इसका मूल नाम खुर्रम था। क्या था? खुर्रम था। ये उपनाम इसका मूल नाम पूछ लेता है कई बार। और इसे शाहजहां उपाधि अहमदनगर से संधि के फलस्वरूप जहांगीर द्वारा प्रदान की गई थी। अक्टूबर 1627 में जहांगीर की मृत्यु के समय वह दक्षिण में था, अतः उसने ससुर आसफ खां और राज्य की दीवान ख्वाजा अबुल हसन ने एक कूटनीतिक चाल के तहत खुसरे खुसरो के लड़के दवार बख्श को सिंहासन पर बैठाया और दक्षिण से वापस आकर शाहजहां ने अपने सभी भाइयों, सिंहासन के सभी प्रतिद्वंदियों और तथा अंत में दवार बख्श का अंत करके फरवरी 1628 में सिंहासन पर अधिकार कर लिया। आज भी तो आप देखते हैं कि राजनीति राजनीति जो कुर्सी रहती है उसके लिए भाई, बाप, बेटी, पत्नी, माँ सबसे लड़ाई होती रहती है। तो उस समय भी देखिए आप लोग ये भी कुर्सी के लिए लड़ रहे हैं।
शाहजहां का विवाह 1612 में आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ था, जो बाद में इतिहास में मुमताज महल के नाम से विख्यात है। और फिर आप देखेंगे शाहजहां की मुमताज महल में उत्पन्न से उत्पन्न चौदह संतानों में से केवल चार पुत्र और तीन पुत्रियां ही जीवित बचे थे। उस समय सोचिए आप लोग कि कोई बीमारी आ जाती थी तो चले जाते थे और डॉक्टर वॉक्टर हुआ नहीं करते थे। आज आज़ादी से पहले आप लोग देखिए, कोई आपने देखा होगा कि प्रकोप आता था, कोई महामारी आती थी, गांव के गांव उजड़ जाते थे। और जिनके नाम जो जिंदा थे, जहां आरा जन्म इसका 1614 में, दारा शिकोह जन्म 1615 में, रोशन आरा 1617 में, औरंगजेब 1618 में, मुराद बख्श ए 1624, गोहन आरा ए 1631 में। शाहजहां के जीवन के अंतिम आठ वर्ष सोलह सौ अंठावन से लेकर सोलह सौ छियासठ आगरा के किले के शाहबुर्ज में एक बंदी की तरह व्यतीत हुए। इस समय उसकी सबसे बड़ी पुत्री जहां आरा ने सात राय को उसकी सेवा की और शाहजहां की मृत्यु सोलह सौ छियासठ में हुई। उसे भी ताजमहल में उसकी पत्नी की कब्र के निकट साधारण नौकरों द्वारा दफना दिया गया था। ताजमहल तो आप लोगों ने सुना होगा, प्यार की निशानी भी आप लोग कहते रहते हैं। क्या करते हैं? प्यार की निशानी है। साम्राज्य विस्तार अगर हम लोग विद्रोह देखें इसके शाहजहां के शासन के, तो प्रथम तीन वर्ष अशांत रहे इसके। 1628 में बुंदेला सरदार जुझार सिंह ने विद्रोह किया। दूसरा विद्रोह उसकी योग्य और सम्मानित अफगान खाने जहां लोदी ने किया था। और इन विद्रोहों को कुचलने के बाद उसने 1632 में हुगली से पुर्तगालियों को निकाल बाहर किया और हुगली पर कब्जा कर लिया। इसके पश्चात शाहजहां ने दक्षिण भारत में सर्वप्रथम अहमदनगर पर आक्रमण किया और 1633 में उसे जीतकर मुगल साम्राज्य में मिला लिया इसने, तथा अंतिम निजाम शाही सुल्तान हुसैन शाह को ग्वालियर के किले में कैद कर लिया। अहमदनगर को साम्राज्य में मिलाने के बाद शाहजहां ने गोलकोंडा पर दबाव डाला। गोलकोंडा के अल्पायु शासक कुतुब शाह ने भयभीत होकर 1636 में आप देखेंगे मुगलों से संधि कर ली और गोलकोंडा से संधि के फलस्वरूप शाहजहां का नाम खुतबे और सिक्कों दोनों पर सम्मिलित किया गया। गोलकुंडा के शासक ने अपनी पुत्री, एक पुत्री का विवाह औरंगजेब के पुत्र शाहजादा मोहम्मद से कर दी, कर दिया। और गोल आप देखेंगे गोल गोलकुंडा के सुल्तान सिया संप्रदाय ने खुतबे से ईरान के शाह का नाम हटाकर शाहजहां का नाम सम्मिलित करवाना स्वीकार किया। और शाहजहां ने 1636 में बीजापुर पर आक्रमण किया और मोहम्मद आदिल शाह प्रथम को संधि के लिए विवश किया। और उसके फलस्वरूप आप देखेंगे सुल्तान ने 20 लाख रुपए प्रतिवर्ष कर के रूप में देने का वादा किया। इसके अतिरिक्त बीजापुर ने परिंदा गुलबर्गा के किले दिए, दे दिए और गोलकुंडा से मित्रता और संघर्ष दोनों के निर्णय का अधिकार भी मुगलों को दे दिया। जहांगीर के समय 1622 में कंधार मुगलों के अधिकार से निकल गया, किंतु शाहजहां के कूटनीतिक प्रयास से असंतुष्ट किलेदार अमी अली मर्द अली मर्दान खान ने सोलह सौ उनतालीस में यह किला मुगलों को सौंप दिया और उसके बाद आप देखेंगे 1640 से उनचास में यह किला मुगलों ने मुगलों से पुनः छीन लिया गया। उसके बाद मुगल बादशाह पुनः इस पर कभी कब अधिकार नहीं कर सका। शाहजहां ने मध्य एशिया अर्थात बल्ख और बदख्शां की व्यवस्था का लाभ उठाने की कोशिश की, परंतु यह अभियान असफल रहा और लगभग 40 करोड़ रुपए की हानि हुई। उस समय आप समझ सकते हैं कि 40 करोड़ कितना रहा होगा। शासन शाहजहां के शासनकाल में दक्कन में औरंगजेब के पुनः वायसराय नियुक्त करने के बाद सोलह सौ तिरपन में औरंगजेब ने मुर्शीद कुली की सहायता से दक्कन की भूमि व्यवस्था का उचित प्रबंध किया और मुर्शीद कुली खां दीवान ने राजस्व प्रशासन की दृष्टि से दक्कन के मुगलों मुगल प्रदेशों को उच्च भूमि एवं निम्न भूमि के रूप में विभाजित किया और उसने स्थानीय परिस्थितियों के अनुरूप कुछ परिवर्तन करके दक्कन में टोडरमल के भूमि बंदोबस्त और लगान निर्धारण की जब्ती जब्ती प्रणाली लागू की, जिससे कृषि उत्पादन में प्रगति हुई और अधिक लगान वसूल होने लगा। और आप देखिए इनका अभी भी आप देखिए कि इनका मेन जो मुख्य जो भी आय थी, टैक्स था एक तरह से आप कहिए, उगाही थी, ये भूमि से ही थी, कृषि से ही थी। औरंगजेब ने सोलह सौ छप्पन में गोलकुंडा के वजीर मीर जुमला से साठ गांठ कर गोलकुंडा विजय की योजना बनाई और फरवरी सोलह सौ छप्पन में औरंगजेब ने गोलकुंडा की घेराबंदी कर सम्राट से उस पर अधिकार करने की अनुमति मांगी, परंतु दारा शिकोह के हस्तक्षेप से घेरेबंदी उठानी पड़ी और परिणाम स्वरूप गोलकुंडा से दूसरी संधि हुई। और इसी तरह सोलह सौ सत्तावन में बीजापुर पर आक्रमण किया तथा शाहजहां से एक संधि हुई और इस बीच शाहजहां बीमार पड़ गया तथा उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष की शुरुआत हो गई और यहीं से आप देखिए कि मुगल साम्राज्य का पतन शुरू हो गया। क्या हो गया? पतन शुरू हो गया। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब परिवार में मुखिया दमदार हो, ताकतवर हो, तब तक वो परिवार चलता रहता है। जैसे ही आपने देखा होगा कि परिवार का मुखिया कमजोर पड़ने लगता है या जाने लगता है या मर जाता है, तो उसके बाद आपने देखा होगा कि इसमें जितने भी मेंबर होते हैं अलग-अलग होने लगते हैं। उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष होता है। तो आप देखेंगे सितंबर सोलह सौ सत्तावन में शाहजहां की बीमार पड़ने पड़ते ही उसने पुत्रों के बीच उत्तराधिकारी के लिए भयंकर युद्ध प्रारंभ हो गया और जिसमें उसकी पुत्रियों ने भी किसी न किसी युद्धरत साहिबजादों का पक्ष लिया अपने भाइयों का। बादशाह के जीवित रहते हुए सिंहासन के लिए युद्ध लड़ा गया। यह भीषण युद्ध विद्रोह को छोड़कर मुगल इतिहास का पहला उदाहरण था। सितंबर सोलह सौ सत्तावन में शाहजहां बीमार पड़ा, इस कारण वह राजकीय कार्यों को करने में अक्षम हो गया और आप देखेंगे झरोखा दर्शन में उपस्थित होने की स्थिति में भी नहीं रहा और उस समय दारा शिकोह अपने पिता शाहजहां के पास था। सूजा बंगाल में, मुराद गुजरात में, औरंगजेब दक्षिण में था। दारा की दारा ही सामान्य रूप से युवराज समझा जाता था, उत्तराधिकारी समझा जाता था। इसकी कोई विधिवत घोषणा नहीं की गई थी। शाहजहां के आदेश से दारा ने अपनी स्थिति सुदृढ़ करने का प्रयास किया।
अन्य भाइयों ने भाइयों ने भी अपनी अपनी स्थिति सुदृढ़ करने के उपाय किए और सुजा ने बंगाल में सबसे पहले अपने आप को सम्राट घोषित किया और दिल्ली पर अधिकार करने के लिए चल पड़ा। मुराद ने भी गुजरात में स्वयं को स्वतंत्र बादशाह घोषित कर दिया और परंतु औरंगजेब ने कूटनीतिक कारणों से अपनी स्वतंत्रता घोषित स्वतंत्रता घोषित नहीं की और औरंगजेब ने चालाकी से काम लिया और सबसे सर्वप्रथम उसने अधीनस्थ अधिकारियों पर नियंत्रण स्थापित किया। उसने गोलकुंडा और बीजापुर के शासकों के साथ संधि कर उन्हें अपने पक्ष में कर लिया और उसने मीर जुमला को बंदी बनाकर दौलताबाद भेज दिया। सुजा और मुराद का सहयोग प्राप्त करने के लिए औरंगजेब ने उसे उन्हें पत्र लिखकर दारा के विरोध भड़काया और उसने गुप्त रूप से मुराद के साथ आपस में साम्राज्य विभाजन की संधि कर ली और जिसके अनुसार दारा को पराजित करने के उपरांत पंजाब, सिंध, कश्मीर और काबुल सहित साम्राज्य का उत्तरी पश्चिमी भाग और लूट का एक तिहाई भाग मुराद को मिलना था, जबकि आगरे की राजगद्दी औरंगजेब को मिलनी थी। यानी कि भाइयों में बंटवारे की बात हो रही है। और इस प्रकार मुराद औरंगजेब की चाल में फंस गया और 25 जनवरी 1650 को मुराद अहमदाबाद से मालवा के लिए प्रस्थान किया और दीपालपुर नामक स्थान पर औरंगजेब की सेना से जा मिला। उधर दारा शिकोह भी अपने भाइयों से निपटने के लिए तैयार था, यानी कि आपस में ही लड़ मर रहे हैं। एक युद्ध हुआ था बहादुरपुर का युद्ध। एक कब होता है? ये होता है आपका 14 फरवरी सोलह को। शाही सेना व शाह सुजा के मध्य बनारस से छह मील दूर बहादुरपुर नामक स्थान पर यह हुआ। और शाह सुजा की गतिविधियों को रोकने के लिए दारा शिकोह ने अपने बड़े पुत्र सुलेमान शिकोह तथा आमेर के राजा जयसिंह को उसके विरुद्ध भेजा और शाह सुजा पराजित होकर बंगाल भाग गया। कहाँ भाग गया? बंगाल भाग गया। अगर यहाँ आता तो मारा जाता। धर्मत का युद्ध ये आप देखेंगे कि 15 अप्रैल सोलह में हुआ। उज्जैन के निकट धर्मत नामक स्थान पर शाही सेना और मुराद व औरंगजेब की संयुक्त सेनाओं के मध्य हुआ। इस युद्ध में शाही सेना का नेतृत्व राजा जसवंत सिंह व कासिम खां के अधीन था और इसमें शाही सेना पराजित हुई और जसवंत सिंह द्वारा युद्ध क्षेत्र से भागने के कारण उसकी रानी ने जोधपुर किले का दरवाजा खोलने से मना कर दिया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि राजपूत रानियां भी कम नहीं थीं। वो आप देखिए कि एक तरह से महिला सशक्तिकरण का उदाहरण कर लीजिए आप लोग कि उनका पति आप देखिए युद्ध छोड़कर भाग रहा है, वो गेट ही नहीं खोलती हैं, आप समझ रहे हैं। और आपने देखा होगा अगर उनके पतियों की अगर हत्या हो जाती थी, राजाओं की मौत हो जाती थी, तो वो आप देखिए दासी बनना या किसी की बीवी बनने से अच्छा आग में कूद जाती थी, अपना अपने आप को खत्म कर देती थी। सामूगढ़ का युद्ध ये आप देखेंगे 29 मई सोलह सौ अंठावन में यह युद्ध दारा की सेना औरंगजेब की सेना के विरुद्ध हुआ, के विरुद्ध हुआ और इसमें दारा की सेना की पराजय हुई और दारा युद्ध भूमि से भाग गया। विजयी होने के पश्चात औरंगजेब आगरा पहुंचा। उसने शाहजहां को दुर्ग में बंदी बना लिया। औरंगजेब ने धोखे से मुराद को भी बंदी बनाकर ग्वालियर के दुर्ग में कैद कर बाद में उसकी हत्या कर दी। सामूगढ़ का युद्ध सबसे निर्णायक युद्ध माना जाता है। इस युद्ध में विजय के बाद सर्वप्रथम आगरा में औरंगजेब ने अपना राज्याभिषेक करवाया। क्या करवाया? राज्याभिषेक करवाया। एक आप देखेंगे खजुआ का युद्ध। कौन सा? खजुआ का युद्ध। इलाहाबाद के पास खजुआ नामक स्थान पर जनवरी सोलह सौ उनसठ में औरंगजेब और सुजा के मध्य यह युद्ध हुआ, जिसमें सुजा पराजित होकर भाग गया और अराकान के जंगलों में उसकी मौत हो गई। फिर आप देखेंगे देवराई का युद्ध। अजमेर के पास देवराई में उत्तराधिकारी के लिए, लिए लड़ा गया अंतिम युद्ध था। यह युद्ध तेरह मार्च सोलह सौ उनसठ को औरंगजेब तथा दारा शिकोह के मध्य लड़ा गया, जिसमें औरंगजेब विजयी हुआ और दारा पर काफिर होने का आरोप लगाकर उसे मृत्युदंड दे दिया गया। उसे हुमायूं के मकबरे के एक तहखाने में गाड़ दिया गया। शाहजहां को बंदी बनाने के पश्चात औरंगजेब ने उससे उसके शेष सभी पुत्रों को भी अपने रास्ते से हटा दिया। और शाहजहां ने अपने जीवन के शेष वर्ष सोलह सौ छियासठ तक बंदी में बिताए और जनवरी सोलह सौ छियासठ में उसकी मौत हो गई। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इन्हें भी याद रखिएगा। शाहजहां ने अपने शासनकाल के प्रारंभिक वर्षों में इस्लाम का पक्ष लिया, किंतु कालांतर में दारा और जहां आरा के प्रभाव से सहिष्णु बन गया। शाहजहां ने सोलह सौ छत्तीस सैंतीस में सिजदा एवं पायपोश प्रथा को समाप्त कर दिया और उसके स्थान पर चाहार चाहार तस्लीम की प्रथा शुरू की। शाहजहां ने इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत चलाया। हिंदुओं को मुसलमान मुसलमान गुलाम रखने से मना कर दिया। तीर्थ यात्रा पर कर लगाया। गौहत्या संबंधी अकबर और जहांगीर के आदेश को उसने वापस ले लिया। तो इसीलिए आप देखते हैं कि क्या कि ये कट्टर एक तरह से कट्टरता को भी दर्शाता है। गंगा लहरी और रस गंगाधर के लेखक पंडित जगन्नाथ उसके राजकवि थे। तो ये भी याद रखिएगा कि जो पंडित जगन्नाथ थे उनकी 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 रचनाएं हैं गंगा लहरी और रस गंगाधर। इसके अतिरिक्त चिंतामणि, कवि कविंदाचार्य और सुंदरलाल आदि अनेक लेखक भी उसके दरबार में रहते थे। क्या रहते थे? दरबार में रहते थे। और शाहजहां के काल में मुगल वास्तुकला अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच गई थी। शाहजहां के काल में वर्नियर टेवर्नियर नामक फ्रांसीसी यात्री भारत आए तथा दो इता, इतावली यात्रा पीटर और मुंडी निकोलाओ मनुची भी आए थे। मनुची उत्तराधिकारी के युद्ध का प्रत्यक्षदर्शी था। उसने स्टोरियो द मोगो नामक अपना यात्रा वृत्तांत लिखा। वर्नियर एक चिकित्सक और टेवर्नियर एक जोहरी था। शाहजहां ने हिंदुओं को मुसलमान बनाने के लिए एक पृथक विभाग भी स्थापित किया था। मोहम्मद सैयद मीर जुमला ने शाहजहां को कोहिनूर हीरा भेंट किया था। और शाहजहां के शासनकाल में आप देखेंगे चौथे और पांचवें वर्ष में दक्कन और गुजरात में एक भीषण दुर्भिक्ष पड़ा था, आपात। और आप देखेंगे कि जिसकी वजह से दक्कन गुजरात वीरान हो गया, जिसकी भयंकरता का वर्णन अंग्रेजी व्यापारी पीटर मुंडी ने किया। अकाल पड़ा था। दारा शिकोह दारा शिकोह का जन्म 1615 में शाहजहां की प्रिय पत्नी मुमताज महल के गर्भ से हुआ था। दारा सूफियों की कादरी परंपरा से बहुत प्रभावित था। कादरी सिलसिले के प्रमुख संत मुल्ला शाह उसके आध्यात्मिक गुरु थे। लैनपोल ने दारा को लघु अकबर कहा और शाहजहां ने दारा को शाह बुलंद इकबाल की उपाधि से विभूषित किया। कुछ रचनाएं हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। दारा ने स्वयं अपने ही अपनी देखरेख में संस्कृत ग्रंथ भगवद गीता और योग वशिष्ठ का फारसी में अनुवाद करवाया। दारा के सबसे महत्वपूर्ण कार्य वेदों का संकलन, उसने वेदों को ईश्वरीय कृति माना। दारा शिकोह ने एक मौलिक पुस्तक मजम उल बहरीन, दो समुद्रों का संगम की रचना की, जिसमें हिंदू और इस्लाम धर्म को एक ही ईश्वर प्राप्ति के दो मार्ग बताए। और दारा ने स्वयं स्वयं तथा काशी के कुछ संस्कृत के पंडितों की सहायता से बावन उपनिषदों का सिर अकबर के नाम से फार, फारसी में अनुवाद भी करवाया था। अब हम लोग बात करते हैं औरंगजेब के बारे में। और आप देखिए कि औरंगजेब की जो नीतियाँ रही हैं हिंदू विरोधी, उन्हीं कारण आप देखिए कि आज भी हिंदू मुस्लिमों के बीच विवाद चलता रहता है। कई विद्वानों का ऐसा मानना है कि देखिए जो मंदिर उस समय तोड़े गए उन पर औरंगजेब के द्वारा मस्जिदें बनवाई गई और अभी भी मंदिर मस्जिद का मुद्दा आपके देश में, हमारे देश में चलता रहता है। और कई विद्वान इसके पक्ष में भी नहीं है। कई लोग कहते रहते हैं कि ऐसा होता तो सभी मंदिर उस समय ख़त्म कर दिए जाते। तो विभिन्न, देखिए आप सभी जानते हैं कि विभिन्न विचार रहते हैं अलग अलग विद्वानों के, कुछ इसके पक्ष में लिखते हैं, कुछ इसके विपक्ष में लिखते हैं। औरंगजेब की बात करें तो इसका समय रहता है सोलह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सात तक। लेकिन आप लोग जब औरंगजेब को पढ़ेंगे तो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा कि हकीकत में औरंगजेब की हिंदू विरोधी कट्टर नीतियां तो रही हैं। मोहिउद्दीन मोहिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब का जन्म 3 नवंबर 1618 को औरंगजेब उज्जैन के निकट दोहद नामक स्थान पर शाहजहां की बीवी मुमताज महल के गर्भ से हुआ था। तो शाहजहां और मुमताज महल का बेटा था कौन? औरंगजेब। और आप देखेंगे कि मई 1637 में औरंगजेब का विवाह फारस राजघराने की राजकुमारी दिल रास बानो बेगम, जिसे राबिया बीबी के नाम से आप लोग जानते हैं, इनसे हुआ। सामूगढ़ की विजय के उपरांत एवं आगरा पर अधिकार कर लेने के पश्चात औरंगजेब ने 21 जुलाई सोलह को दिल्ली में अपना प्रथम राज्याभिषेक हुआ। इसने दो बार अपना राज्याभिषेक करवाया। फिर आप देखेंगे अबुल मुजफ्फर को आलमगीर की उपाधि धारण की, किंतु खजुआ और देवराई के युद्ध में क्रमशः सुजा और दारा को अंतिम रूप से परास्त करने के बाद पुनः 5 जून सोलह सौ उनसठ को दिल्ली में औपचारिक राज्याभिषेक करवाया इसने। और फिर आप देखेंगे सम्राट बनने के पश्चात औरंगजेब ने जनता के आर्थिक कष्टों के निवारण के लिए राहदारी, आंतरिक पारगमन शुल्क और पानदारी, व्यापारिक चुंगियों आदि प्रमुख आब वाबों, स्थानीय करों को समाप्त कर दिया। औरंगजेब के सिंहासन रोहण होने के बाद उसकी सफलताओं पर बधाई देने के लिए फारस के शाह के शाह ने शाह बुदाग बेग के नेतृत्व में एक फारसी दूत मंडल मुगल दरबार में भेजा, जिसका वर्णन आप लोग देखेंगे मनुची ने अपनी पुस्तक स्टोरियो द मोगोर में बहुत बड़ा चढ़ा कर कर दिया है, बड़ा चढ़ा कर दिखाया गया है। देखिए मुगल के मुगल यानी कि औरंगजेब के अधीन जो मुगल साम्राज्य था वो इस क्षेत्र में फैला हुआ था। अफगानिस्तान, गजनी, लाहौर, कश्मीर, सिंध, दिल्ली, आगरा, गुजरात, अहमदनगर, बीजापुर, गोवा, बिहार, वाराणसी, बंगाल, इतने क्षेत्र पर आप देखें औरंगजेब ने शासन किया। क्या किया? शासन किया। औरंगजेब कट्टर रूढ़िवादी सुन्नी मुसलमान था और उसने इस्लाम के महत्व को समझते हुए कुरान को अपने शासन का आधार बनाया और सोलह सौ उनसठ में उसने कुरान के नियमों के अनुरूप इस्लामी आचरण संहिता के नियमों की पुनर् पुनर्स्थापना के लिए अध्यादेश प्रसारित किया। औरंगजेब का प्रमुख दार उल हरब काफिरों के देश के स्थान पर दार उल इस्लाम, इस्लाम का देश बनाना था। औरंगजेब ने प्रारंभ से ही अपनी कट्टरता का परिचय देते हुए अपने सिक्कों पर कलमा, कुरान की आयतें खुदवाना, फारसी नवरोज, नववर्ष नौरोज का आयोजन, सार्वजनिक संगीत समारोह, भांग उत्पादन, शराब पीने तथा जुआ खेलने आदि पर प्रतिबंध लगा दिया। औरंगजेब ने आप देखेंगे कि सोलह सौ तिरसठ में सती प्रथा पर भी प्रतिबंध लगा दिया और हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर लगाया। यहाँ से आप देखिए इसकी कट्टरता देखने को मिलेगी। सोलह सौ पैंसठ में एक राज्य राज्यादेश द्वारा बिक्री योग्य माल पर मुस्लिम व्यापारियों से आप देखिए कि दो सही एक बट्टे दो प्रतिशत, जबकि हिंदू व्यापारियों पर वस्तु कर पाँच परसेंट की दर से सीमा शुल्क निर्धारित किया। यानी कि आप देखिए कि मुस्लिमों पर आधे, मतलब मुस्लिमों मुस्लिमों पर जो कर लगाया जा रहा था उससे दुगना आप देखिए हिंदुओं पर इसने कर लगाया उस समय। उसने सोलह सौ सड़सठ में मुस्लिम व्यापारियों को इस शुल्क से पूर्णता मुक्त कर दिया। यानी कि आगे चल के आप देखिए कि उन पर जीरो शुल्क लगाया मुस्लिम व्यापारियों पर। और सोलह सौ अड़सठ में हिंदू त्योहारों उत्सवों को मनाए जाने पर इसने प्रतिबंध लगा दिया। सोलह सौ उनहत्तर में सभी सूबेदारों और मुहतसिबों को हिंदू मंदिरों और पाठशालाओं को तोड़ देने की आज्ञा दी और अपने शासन में ग्यारहवें वर्ष झरोखा दर्शन, बारहवें वर्ष तुलादान प्रथा को समाप्त कर दिया। सोलह सौ उन्यासी में हिंदुओं पर पुनः इसने जजिया कर लगा दिया और उसे सत्रह सौ चार में दक्कन से यह कर उठा लेना पड़ा। औरंगजेब ने गुरुवार जुमेरात को पीरों की मजारों पीरों की मजारों और अन्य कब्रों पर दिए जलाने की प्रथा को बंद कर दिया।
जनता पवित्र कानून, शरीयत या धर्म के अनुसार जिंदगी बसर कर रही है या नहीं, इसकी देखभाल के लिए मोहतसिब नामक अधिकारी की नियुक्ति की इसने। औरंगजेब के इन कार्यों से बहुसंख्यक हिंदू प्रजा को अनेक कष्टों का सामना करना पड़ा। तो कुछ तो हकीकत रही होगी इसकी, देखिए कट्टरता की। औरंगजेब की अगर सैन्य अभियानों की अगर आप बात करें और संघर्ष की, तो अपनी प्रशासनिक स्थिति सुदृढ़ करने के बाद औरंगजेब ने अपने साम्राज्य विस्तार की ओर ध्यान दिया। उसने 1660 में मीर जुमला को बंगाल का गवर्नर बनाकर उसे पूर्वी प्रांतों विशेषता असम और अराकान के विद्रोहों जमींदारों का दमन करने का आदेश दिया। मीर जुमला ने 1661 में कूच बिहार पर आक्रमण किया और सोलह में अहोमों को संधि करने के लिए विवश किया इसने, और जिसके फलस्वरूप अहोमों ने मुगलों को वार्षिक कर और युद्ध की क्षतिपूर्ति देना स्वीकार कर लिया। सोलह में मीर जुमला की मृत्यु के पश्चात शाइस्ता खां को बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया इसने। शाइस्ता खां ने सोलह सौ छियासी में छियासठ में पुर्तगालियों को दंड दिया, बंगाल की खाड़ी में स्थित सोन द्वीप पर अधिकार कर लिया और अराकान के राजा से चटगांव भी इसने जीत लिया, छीन लिया। औरंगजेब शाहजहां के काल में 1636 से 44 तक दक्षिण के सूबेदार के रूप में रहा। औरंगाबाद को मुगलों के दक्षिण सूबे की राजधानी बनाया था इसने। औरंगजेब दक्षिण के राज्यों के स्वतंत्र अस्तित्व को इसलिए समाप्त करना चाहता था क्योंकि बिना इसके अस्तित्व को समाप्त किए मराठों की शक्ति को समाप्त करना असंभव था। और दक्षिण की पांच स्वतंत्र सल्तनों में सल्तनतों में बरार को 1574 में मुर्तजा खां ने अहमदनगर में और बीदर को 1619 में इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय ने बीजापुर में मिला लिया था। सोलह में अपने पुत्र शाहजादा अकबर का पीछा करता हुआ औरंगजेब दक्षिण भारत पहुंचा, किंतु उसे उत्तर भारत आने का अवसर नहीं मिला। कहा जाता है यही दक्षिण भारत दक्षिण भारत औरंगजेब का कब्रिस्तान सिद्ध हुआ। औरंगजेब दक्षिण में लड़े गए युद्धों को दो भागों में बांट विभक्त किया जा सकता है, किया जाता है। एक तो बीजापुर और गोलकुंडा में लड़े गए युद्ध और एवं विलय। मराठों की चार पीढ़ियों शिवाजी, संभाजी, राजाराम, उसकी विधवा ताराई ताराबाई के विरुद्ध युद्ध। तो इसी समय आप देखिए कि मराठों का भी संघर्ष शुरू हो जाता है। फिर आप देखेंगे सोलह में मुगल सूबेदार दिलेर खान ने बीजापुर के मंत्री सिद्दी मसूद को मिलाकर संधि करने के लिए विवश किया और सुल्तान की बहन शहरबान का विवाह शाहजादा आजम के साथ करने के लिए दिल्ली भेज दिया इसने। कहाँ भेज दिया? दिल्ली भेज दिया। उसके बाद आप देखेंगे कि 22 दिसंबर 1686 को अंतिम आदिल शाह सुल्तान सिकंदर आदिल शाह ने औरंगजेब के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और फलस्वरूप बीजापुर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। बीजापुर को साम्राज्य में मिलाने के बाद औरंगजेब ने 1686 में ही शाहजादा शाह आलम को गोलकुंडा पर आक्रमण करने के लिए भेजा, क्योंकि गोलकुंडा को साम्राज्य में मिलाकर ही वह निष्कंटक कटक रूप से मराठों के से संघर्ष करना चाहता था। इसके अलावा गोलकुंडा विश्व भर में बड़े हीरों की बिक्री का एक महत्वपूर्ण बाजार था और आप सभी जानते हैं कि इनका धन लूटना इनका भी उद्देश्य रहता था।
सोलह सौ सतासी में औरंगजेब ने स्वयं ही गोलकुंडा पर आक्रमण करके किले को घेर लिया और किंतु आठ महीने के घेरे के बावजूद भी मुगलों को कोई सफलता नहीं मिली और अंत में औरंगजेब ने अब्दुल अब्दुल्ला गनी नामक अफगान को लालच देकर अपने अपनी ओर मिला लिया। उसने अपने मालिक से विश्वासघात करके किले का पाटा खोल दिया और मुल्तान मुगलों ने किले को जीतकर अक्टूबर सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। और कहा जाता है कि औरंगजेब ने गोलकुंडा के किले को उसी तरह सोने की कुंजियों से खोला जिस तरह अकबर ने असीरगढ़ के किले को खोला था। दंड भेद आपका ये हर तरह की रणनीति अपनाकर इनका उद्देश्य सिर्फ जीतना होता था। आप समझ रहे हैं, उसके लिए कोई भी रास्ता अपनाते थे। फिर आप देखेंगे कि मराठों के साथ मुगलों का पहला संघर्ष सोलह सौ छप्पन में शिवाजी के साथ हुआ, जब शिवाजी ने अहमदनगर और जुन्नार के किले पर आक्रमण किया। औरंगजेब ने सोलह सौ साठ में दक्षिण के मुगल सूबेदार सूबेदार शाइस्ता खां को शिवाजी पर आक्रमण करने भेजा। शाइस्ता खां ने पूना, सिरपुर और चाकन आदि किलों पर अधिकार कर लिया। सोलह सौ तिरसठ में शिवाजी ने पूना स्थित शाइस्ता खां के महल पर रात में चुपके से आक्रमण कर लिया और शाइस्ता खां बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर भागा, किंतु उसका एक अंगूठा कट गया था इस। और औरंगजेब ने सोलह सौ पैंसठ में आप देखेंगे सोलह सौ पैंसठ में जयसिंह को शिवाजी के विरुद्ध भेजा। जयसिंह ने उसे पराजित कर बाईस जून सोलह सौ पैंसठ को पुरंदर की संधि करने के लिए विवश किया। और याद रखिए आपको देखने को मिलेगा जो पुरंदर की संधि होती है ना बाईस जून सोलह सौ पैंसठ में, ये मुगलों और आप देखिए कि के किसके बीच हुआ था, मराठों के बीच। ठीक है, ये कई बार संधि से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। पुरंदर की संधि के फलस्वरूप शिवाजी को अपने चार लाख खून वाले तेईस किले मुगलों को सौंपने पड़े थे। और जब आपकी हार हो जाती है तो आप सभी जानते हैं कि उसे ही नुकसान उठाना पड़ता है। संधि होती है तो उसमें आप देखिए जीतने वाले का फायदा होता है, हारने वाले का नुकसान हो जाता। बीजापुर के खिलाफ मुगलों की सहायता करने वाले करने का वचन देना पड़ा। पुरंदर की संधि जयसिंह की व्यक्तिगत विजय थी और उसने एक कूटनीतिक चाल के तहत शिवाजी से संधि कर ली थी, क्योंकि बीजापुर को जीतने के लिए शिवाजी से मैत्री करना आवश्यक था। पुरंदर की संधि की शर्तों के तहत संभाजी को मुगल दरबार में पंच हजारी मनसब देना, उचित जागीर देना, शिवाजी का मुगल दरबार में उपस्थित होना था। बाईस मई सोलह सौ छियासठ को शिवाजी आगरा के किले के दीवान ए आम में उपस्थित हुए। यहीं पर शिवाजी को कैद कर जयपुर भवन में रखा गया और जहां से वे गुप्त रूप से फरार हो गए। क्या हो गए? यहाँ से भाग निकले। शिवाजी की मृत्यु के बाद उनके पुत्र संभाजी ने मुगलों से संघर्ष जारी रखा, किंतु असावधानी के कारण सोलह सौ नवासी में अपने मंत्री कवि कवि कलश के साथ पकड़ा गया और 21 मार्च सोलह सौ नवासी में संभाजी का कत्ल करवा दिया गया। फिर आप देखेंगे सोलह सौ नब्बे में मुगल साम्राज्य अपने चरमोत्कर्ष पर था, जो काबुल से लेकर चटगांव और कश्मीर से लेकर कावेरी नदी तक फैला हुआ था। संभाजी की मृत्यु के बाद उसके सौतेले भाई राजा राम के नेतृत्व में मराठों का मुगलों से संघर्ष जारी रहा, तो जो मराठा इतिहास में स्वतंत्रता संग्राम के नाम से विख्यात है।
और औरंगजेब को यही यही दक्कन नीति उसके व्यक्तिगत तथा साम्राज्य पतन का कारण भी बनी। कहा जाता है जिस प्रकार स्पेन के नासूर ने नेपोलियन का पतन कर दिया, उसी प्रकार दक्कन के नासूर ने औरंगजेब का पतन कर दिया। औरंगजेब औरंगजेब के समय हुए विद्रोहों को अगर आप देखें तो औरंगजेब के समय विभिन्न विद्रोह उसकी धार्मिक नीति के परिणाम स्वरूप हुए, जिससे उनके, उसके साम्राज्य को अनेक कष्टों का सामना करना पड़ा। उसका अधिकांश समय विद्रोहों को दबाने में ही व्यतीत हुआ। और अगर आप देखिए कि वो भी अकबर की तरह रहता, और तो आप सोच सकता है कि और समय तक आप देखिए कि क्या कर सकता था, मुगल साम्राज्य रह पाता, क्योंकि आप देखिए उसकी कट्टरता की जो धार्मिक नीतियाँ थीं और भी जो नीतियाँ थीं, उसके ही परिणाम रहा कि कई विद्रोहों का उसे सामना करना पड़ा। औरंगजेब के खिलाफ पहला संगठित विद्रोह आगरा और दिल्ली के क्षेत्र में बसे जाटों ने किया था। इस विद्रोह की रीढ़ अधिकतर किसान और दस्तकार थे, किंतु नेतृत्व मुख्यतः जमींदारों ने किया था। जाटों का विद्रोह आर्थिक कारणों से लेकर शुरू हुआ था। इस विद्रोह को सतनामी आंदोलन का समर्थन प्राप्त हुआ था। इसके अलावा सतनामी विद्रोह, अफगान विद्रोह, बुंदेलों का विद्रोह, उसके पुत्र शाहजा शाहजादा अकबर का विद्रोह, पुर्तगालियों से संघर्ष, सिख विद्रोह आदि में उसके साम्राज्य को बहुत हानि पहुंचाई। वह जीवन भर इन विद्रोहों को में विद्रोहों के दमन में लगा रहा। औरंगजेब के समय हुए प्रमुख विद्रोह हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। अफगान विद्रोह, इसका उद्देश्य था प्रथम अफगान राज्य की स्थापना। इसे रोशन रोशनाई नाम धार्मिक संप्रदाय ने उत्तर पश्चिमी पश्चिम सीमांत प्रांत क्षेत्र में पृष्ठभूमि प्रदान की थी। सोलह सौ सड़सठ में अफगान विद्रोह भागू के नेतृत्व में मुगल सूबेदार अमीर खान ने दमन किया था इसका। सोलह सौ बहत्तर में अफरीदी नेता अकमल खां के नेतृत्व में स्वयं को राजा घोषित किया और अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और सिक्का चलवाया। जाट विद्रोह ये पहला संगठित विद्रोह था औरंगजेब के समय और इसका कारण था किसानों एवं भूमि विषयक समस्या से संबंधित। इस विद्रोह को सतनामी नामक धार्मिक आंदोलन से ने पृष्ठभूमि प्रदान की। विद्रोह की विद्रोह की मुख्य रीढ़ किसान और काश्तकार के नेतृत्व में मुख्यतः जमींदारों ने की थी। सोलह सौ उनहत्तर में गो गोकुला के नेतृत्व में अधिक संगठित विद्रोह सिकंदरा स्थित अकबर के मकबरे को लूटा औरंगजेब। औरंगजेब के पुत्र बीदर खां और बिशन दास आमेर के राजा ने दमन किया था इसका। सोलह सौ पचासी अठासी की बात है। अठासी सोलह सौ अठासी के बाद से राजाराम के भतीजे चूरामन के नेतृत्व में औरंगजेब की मृत्यु पर्यंत विद्रोह करता रहा और अंत में मथुरा के पास भरतपुर नामक स्वतंत्र राज्य की इसने स्थापना की। फिर आप देखेंगे सतनामी विद्रोह मथुरा के निकट नारनौल नामक स्थान पर मार्च सोलह सौ बहत्तर की बात है। इस विद्रोह की शुरुआती एक सतनामी एवं स्थानीय मुगल सरदार के झगड़े को लेकर हुआ था और मूल रूप से धार्मिक संप्रदाय शुद्ध अद्वैतवाद में विश्वास, इन्हें मुंडिया भी कहा जाता था और सत्य और ईश्वर में विश्वास रखने के कारण स्वयं को सतनामी पुकारते थे। बुंदेला विद्रोह, ये आप देखेंगे सोलह सौ इकसठ की बात है। ओरछा के शासक चंपत राय के नेतृत्व में पराजित होने के बाद अधिपत्य स्वीकार करने के स्थान पर आत्महत्या कर ली थी इसने। और आपको बता दूं, ओरछा आप सभी जानते हैं कि एमपी में पड़ता है और एमपी में पहले ये टीकमगढ़ जिले में पड़ता था, अब आप देखते हैं कि नया निवाड़ी जिला बन चुका है तो उसमें आता है ओरछा। सोलह सौ इकसठ से सत्रह सौ सात छत्रसाल के नेतृत्व में बीजापुर घेरा, सुन पुरंदर की संधि के दौरान मुगलों की सराहनीय सेवा की और शिवाजी ने विद्रोह की प्रेरणा ली और सत्रह सौ सात में बुंदेलखंड का स्वतंत्र शासक बना। अकबर का विद्रोह ए अट्ठा इक्या सोलह सौ इक्यासी की बात है। मेवाड़ एवं मारवाड़ से सहायता से सहायता आश्वासन पाकर ग्यारह जनवरी सोलह सौ इक्यासी में स्वयं को बादशाह घोषित किया और फारस भाग गया और वहां उसकी मृत्यु हो गई। अकबर। अंग्रेजों का विद्रोह, ये आप देखिए अकबर दूसरा है, वो अकबर दूसरा था। अंग्रेजों का विद्रोह, अंग्रेजों को हुगली से बाहर खदेड़ दिया गया इस विद्रोह में, सोलह सौ छियासी की बात है। राजपूत विद्रोह ये सोलह सौ उन्यासी से लेकर सत्रह सौ नौ के बीच चला, उत्तराधिकारी की समस्या से संबंधित था। सिख के विद्रोह सोलह सौ पचहत्तर से इसकी मृत्यु तक, औरंगजेब की मृत्यु तक धार्मिक कारण था, एकमात्र धार्मिक विद्रोह था। औरंगजेब के समय का अंतिम औरंगजेब विद्रोह था ये। इनके बारे में याद रखिए, किस कारण हुआ उस पर भी याद रखिए। अब बात करते हैं औरंगजेब की जो धार्मिक नीति रही है उन्हें भी आप लोग देख लीजिए। औरंगजेब की धार्मिक नीति मुगल इतिहास का सबसे विवादग्रस्त मुद्दा है और तटस्थ इतिहास लेखन नगण्य है। और मुगल शासकों की धार्मिक नीतियों की विवेचना करते समय इतिहासकार इन नीतियों के प्रतिकूल या आप देखेंगे समर्थक रहे हैं। कुछ आप देखेंगे इसके पक्ष में भी लिखते हैं और कुछ इसके विपक्ष में लिखते हैं। धार्मिक पराक प, परंपरा निष्ठा उसके लिए स्वाभाविक था और उसने गैर मुस्लिम प्रजा को उत्पीड़ित किया, यानी कि जो आप देखिए कि मुस्लिम लोग नहीं थे उनका उसने क्या किया, प्रताड़ित किया उसने। औरंगजेब, परंतु औरंगजेब के विरोधी उसके परंपरावाद को उसकी राजनीति से जोड़ने की हद तक चले जाते हैं और इसे मुगल साम्राज्य के पतन का कारण भी बताते हैं। और इस प्रकार के लेखक उसकी परंपरा निष्ठा को बड़ा चढ़ाकर प्रस्तुत करते हैं और एवं राज्य की नीतियों में इसका हस्तक्षेप देखते हैं। वास्तव में इसे तत्कालीन राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति के परिप्रेक्ष्य में देखे देखे जाने की जरूरत है। पर आप देखेंगे उत्तराधिकार की युद्ध में औरंगजेब की भूमिका के कारण एक कट्टरवादी सुन्नी मुसलमान के रूप में उसका चित्त खींचा गया है और जिससे गैर मुसलमानों यहाँ तक कि गैर सुन्नियों को भी उत्पीड़ित किया इसने। और वास्तव में अकबर की उदारवादी नीतियों ने परंपरावादी मुसलमानों के बीच एक प्रकार की प्रतिक्रिया उत्पन्न कर दी थी जो जहांगीर एवं शाहजहां के काल में भी बना रहा। औरंगजेब किसी परंपरावादी आंदोलन की उपज नहीं था, बल्कि दारा शिकोह के विरुद्ध उत्तराधिकारी की लड़ाई में मुस्लिम प्रतिक्रियावादियों को खुश कर उसका उनका समर्थन चाहता था। ध्यान देने योग्य बात यह है कि यह है कि व्यक्तिगत रूप से पुरातनवादी होने एवं उलेमा के समर्थन के बावजूद उसने इसने उत्तराधिकारी की लड़ाई में धार्मिक मुद्दे को कभी नहीं उठाया, फिर भी धार्मिक कट्टरपंथी रहा है।
अतहर अली ने उत्तराधिकारी की लड़ाई में भाग लेने वाले मनसबदारों की संख्या का अध्ययन करके बताया कि उसमें धार्मिक आधार पर ध्रुवीकरण नहीं था और पुनः इसे जजिया को दोबारा शुरू करने में 22 वर्ष की देरी की और राजपूत प्रमुख तथा हिंदू मनसबदारों को भूदान, भू अनुदान दिए। और इससे पता चलता है कि मुस्लिम परंपरावादी आंदोलन से उसका कुछ भी लेना देना नहीं है। पहले भी कहा है कि आप देखिए कुछ इसके पक्ष में लिखते हैं, कुछ इसके विपक्ष में लिखते हैं। सोलह सौ उनसठ में भाइयों की मृत्यु एवं पिता की बंदी होने पर वह साम्राज्य का अस्थायी रे, री, रीजेंट था और वास्तविक शासक का दर्जा प्राप्त करने के लिए मुख्य काजी अबू अब्दुल वहाब को अपने नाम से खुतबा पढ़ने की आज्ञा दी और इससे एक तकनीकी पहलू की पूर्ति हो गई। और इसके बाद उसने स्वयं को मुस्लिम परंपरावादी के हिमायती के रूप में प्रस्तुत किया और अपनी सैनिक सफलताओं द्वारा इसे और मजबूत करने की कोशिश की। सोलह सौ छियासठ के पश्चात इसने सफल रहने के बाद उसे पुनः एक समर्थन आधार की जरूरत हुई हुई और इसे प्राप्त करने के लिए औरंगजेब ने राज्य के इस्लामी चरित्र पर बल देना प्रारंभ किया। औरंगजेब की धार्मिक नीति नीतियों को दो कालों में बांटा जा सकता है। अपने शासन के पहले भाग में सोलह सौ अंठावन से उन्यासी में उसने अर्ध उदारवादी नीति अपनाई और जिसमें गैर मुस्लिमों और मुस्लिम परंपरावादियों दोनों को संतुष्ट करने का प्रयास किया। यहाँ तक उसकी नीति ठीक थी, सभी धर्मों के प्रति एक तरह से उदार आप लोग ठीक कह सकते हैं। राजपूत एवं मराठों का समर्थन प्राप्त करने की कोशिश की गई। दक्कन में दक्कन में आहस्तक्षेप की नीति अपनाई गई और इस काल में उसने इस्लाम के शुद्धिकरण के लिए अनेक सुधारवादी कदम भी उठाए। सोलह सौ उन्यासी में के करीब जब उसकी विशाल राजनीतिक संरचना चरम चरमराने लगी तो उसने नाटकीय रूप से धार्मिक कटमुल्लेपन को अपनाया और गैर गैर मुसलमानों का दमन प्रारंभ किया उसने। और यहाँ से आप देखिए उसकी कट्टरपंथी नीति एक तरह से शुरू हो जाती है। यह यही वह काल था जब हम जजिया का हम जजिया का पुनः लगाया जाने लगा कर हिंदुओं का उत्पीड़न, हिंदू मंदिरों का विध्वंस यानी कि तोड़े जाने विध्वंस देखते हैं। और फिर आप देखेंगे जिन परिस्थितियों में उसे गद्दी मिली थी वह उलेमा का समर्थन समर्थक बन गया और उसने इस्लाम के शुद्धिकरण के लिए अनेक कदम उठाए। सोलह सौ उनसठ में सिक्कों पर कलमा खुदवाना बंद कर दिया ताकि ये सिक्के हाथ से हाथ में जाकर गंदे ना हो जाएं। और नौरोज के त्यौहार पर पाबंदी लगा दी क्योंकि यह जरथुष्ट संप्रदाय का त्यौहार था। सौर कैलेंडर के स्थान पर चंद्र कैलेंडर अपनाया। सोलह सौ उनहत्तर में दरबार में नृत्य और संगीत पर पाबंदी लगा दी इसने, हालांकि धार्मिक संगीत की अनुमति थी। झरोखा दर्शन सिक्कों से तौले जाने की प्रथा बंद कर दी इसने। टीका की प्रथा और सियाओं का मुहर्रम मुहर्रम प्रतिबंध कर दिया इसने। और ये कदम किसी भी रूप से हिंदुओं के विरुद्ध नहीं थे। इस प्रकार के कई और आदेश जिससे कुछ नैतिक थे, आडंबरों को समाप्त करने के लिए जारी किए गए थे। और यद्यपि इन क्रियाकलापों ने गैर मुस्लिमों को सीधे तौर पर प्रभावित नहीं किया, परंतु उनसे एक प्रकार का संदेह उत्पन्न हो गया। और गैर मुस्लिमों के विरुद्ध उठाया गया पहला विभेदपूर्ण इसका कदम था सोलह सौ पैंसठ में मुस्लिम व्यापारियों को करमुक्त कर दिया जाना। यहाँ से आप देखिए उसका चरित्र बदलने लगता है, नीतियां बदलने लगती हैं। बाद में औरंगजेब ने मुसलमान व्यापारियों पर फिर से कर लगा दिया, फिर भी इनकी दर गैर मुस्लिमों के मुकाबले आधी थी और ऐसा उलेमा वर्ग को खुश करने के लिए किया गया था। इसमें धार्मिक कठमुल्लेपन से इनकार नहीं किया जा सकता है। और अपनी नीति को जारी रखते हुए उसने सोलह सौ उनहत्तर में सभी मंदिरों विद्यालयों को तोड़े जाने का हुक्म जारी किया। और आप देखेंगे परिणाम स्वरूप कूच बिहार, उज्जैन, उदयपुर, जोधपुर, गोलकुंडा, बीजापुर, महाराष्ट्र के मंदिर तोड़ दिए गए। उसका यह आदेश शरीयत की एकदम विपरीत था, जिसमें कहा गया था कि पुराने मंदिरों को नहीं तोड़ा जाना चाहिए पर नए मंदिरों का निर्माण भी नहीं होना चाहिए। मंदिर संबंधी औरंगजेब की नीति की कोई नई नीति नहीं थी। सभी मंदिरों को नहीं तोड़ा गया और इस आदेश की व्याख्या स्थानीय अधिकारियों पर छोड़ दी गई, परंतु इस मामले में सम्राट के व्यक्तिगत विचारों से अधिकारियों का प्रभावित होना स्वाभाविक था। मंदिरों के निर्माण के लिए औरंगजेब द्वारा दिए गए भूमि अनुदानों से पता चलता है कि मंदिरों को तोड़ना राज्य की स्थायी नीति नहीं थी। ऐसा आमतौर पर युद्ध काल में होता था। एक तरह से आपको बता रहा हूं कि दोनों पक्ष इसके हैं। आप देखिए, अगर मंदिरों के लिए भूमि अनुदान दे रहा है तो आप लोग एक तरह से इसे पूरी तरह से नहीं कर सकते हैं कि इसने सभी मंदिरों को तोड़ दिया। और आप देखेंगे कि एक तरह से आप कहिए कि दूसरे राज्य पर जब उसका युद्ध होता था दूसरे राज्य से शासक थे, तो उस समय के मंदिरों को तोड़ने का ज़्यादा उल्लेख किया जाता है। इसके बाद औरंगजेब ने दूसरा अलाभकारी आदेश जारी किया। राजस्व विभाग एवं अन्य विभाग में सहायक के रूप में नियुक्ति में हिंदुओं पर प्रतिबंध लगा दिया। ऐसा निम्न आय वर्गीय मुसलमानों में बेरोजगारी कम करने के लिए किया गया था और परंतु यह नीति सफल नहीं हुई क्योंकि मुसलमान सैन्य पेशा में अभिरुचि रखते थे जहां पदोन्नति जल्दी मिलती थी। और कई इतिहासकारों का ये भी मानना है कि ये क्या करता था कि इसे लगता था कि मंदिरों में धन है और इसलिए मंदिरों का ये तोड़ता था मंदिरों को। और कई जगह आप देखिए कि इसने मस्जिदों को भी तोड़ा है, तो कि धन के चक्कर में, एक तरह से धन की लालच में। अतहर अली ने इतिहासकारों की सामधारणा को चुनौती दी है कि जिसके अनुसार गैर मुसलमानों के विरुद्ध उठाए गए कदम धार्मिक कठमुल्लेपन का परिणाम थे। अली के अनुसार औरंगजेब के शासनकाल में उत्तरार्ध में हिंदू सरदारों का प्रतिशत तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत हो गया था, जबकि अकबर के काल में ये बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत था। तो इसने आप देखेंगे कि यहाँ हिंदू सरदारों को ज़्यादा महत्व दिया। पुनः इसके शासन के उत्तरार्ध में जब धार्मिक भावना चरम पर थी, कुल नई नियुक्तियों में छियासी दशमलव एक प्रतिशत गैर मुस्लिम थे इसमें। और नियुक्तियों में आप देखें कि मराठों की संख्या तीन चौथाई थी, उन्हें मित्र बनाने की नीति को ध्यान में रखकर किया गया था ये। और जेएन सरकार के अनुसार सोलह सौ उनहत्तर में उन्यासी में जजिया का पुनः लगाया जाना महत्वपूर्ण मोड़ था, जब धार्मिक कट्टरता का चरम देखने को मिला। परंतु अन्य इतिहासकारों का कहना है कि इसका उद्देश्य मराठों एवं राजपूतों के जो युद्ध पर तुले हुए थे के विरुद्ध मुसलमानों को संगठित करना था और इससे जो पैसा जमा होता था उसे धर्म नेताओं, धर्म नेताओं को दे दिया जाता था और जिनसे अधिकार अधिकतर बेरोजगार थे, और इस तरह से यह धर्म नेताओं को दी जाने वाली बड़ी रिश्वत थी। और यह पुनः हिंदुओं को इस्लाम धर्म अपनाने के लिए विवश किए जाने वाला हथकंडा भी हो सकता था, परंतु यह उचित तर्क नहीं है क्योंकि इसका आर्थिक बोझ हल्का था। स्त्रियों, बच्चे, अपंग, निम्न आय के व्यक्ति एवं सरकारी कर्मचारियां इससे इससे मुक्त थे। ना ही इस कर के कारण बड़ी संख्या में हिंदुओं ने इस्लाम को अपनाया। यह किसी कठिन आर्थिक स्थिति का मुकाबला करने के लिए भी नहीं लगाया गया था। वास्तव में इसके उपयुक्त राजनीतिक एवं सिद्धांतिक कारण थे। खफी खां एवं मनुची जैसे इतिहासकार का कहना है कि औरंगजेब ने इन उपायों द्वारा दार उल हर्ब को दार उल इस्लाम में बदलना चाहता था। वास्तव में यह कदम परिस्थितियों की उपज थे और हालांकि ये हिंदुओं के लिए कटु थे। इस तरह के निर्णय धार्मिकता से प्रेरित नहीं थे, यद्यपि ये हिंदू मानस में ऐसा देखते थे। औरंगजेब ने इन संकीर्ण नीतियों के कारण अपनी हिंदू प्रजा का समर्थन खो दिया और साम्राज्य में जगह जगह विद्रोह होने लगे और जिससे साम्राज्य को झकझोर कर रख दिया। जाट, सतनामी सिखों, गुजरात के भीमसेन के ने विद्रोह कर दिया। इरफान हबीब का कहना है कि इन विद्रोहों का कारण धार्मिक नहीं था बल्कि अधिक भू राजस्व एवं सामंती अत्याचार थे, जैसे कृषि संकट उत्पन्न कर दिया। और परंतु यह कहा जा सकता है कि विद्रोहियों ने धार्मिक कट्टरता का उत्पीड़न इसलिए महसूस किया क्योंकि सम्राट राजनीतिक सिद्धांतिक कारणों से इनके विरुद्ध जिहाद का नारा दिया। खैर, कारण जो भी रहा हो, इन विद्रोहों ने साम्राज्य को कमजोर जरूर किया है। और इन धर्मांध नीतियों के कारण औरंगजेब ने कुलीन राजपूतों का समर्थन खो दिया जो हिंदुओं के धार्मिक नेता थे। और यह भी मार, मारवाड़ का हस्तक्षेप राजनीति राजनीति प्रेरित था, परंतु दुर्गा दास के विद्रोह में धार्मिक पहलू को भी शामिल किया गया। इन विद्रोहों में राजनीतिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण शिवाजी का उदय था। और अंत में आप देखेंगे कि हम कह सकते हैं कि औरंगजेब प्रकृति से एक धर्मांध मुसलमान नहीं था। उसके सभी निर्णय राजनीतिक कारणों से प्रेरित थे और इसके पीछे धार्मिक प्रतिबद्धता नहीं थी। गद्दी के लिए उस अपने दाव को मजबूत करने के लिए उसने अनेक कट्टर कदम उठाने पड़े। आज भी हमारे देश में आप देखें कई ऐसे नेता मिल जाएंगे हर धर्म में जो कट्टरता की बात करते हैं, अपनी सिर्फ रोज जो भी राजनीतिक रोटियां होती हैं उसे सेंकने के लिए। अपने शासनकाल में प्रथमार्ध में उसने केवल इस्लामी कानून को लागू करने की कोशिश की। अपनी उदारवादी नीतियों की असफलता के बाद उत्तरार्ध में उसने गैर मुसलमानों के उत्पीड़न के लिए सभी तरीके अपनाए। औरंगजेब द्वारा उठाए गए कदम राजनीति राजनीति से अधिक प्रेरित थे और परंतु उसकी कुछ एक नीतियों में धार्मिक उत्साह के कारण धर्मांध अधिक परिलक्षित होती है और इसके परिणाम साम्राज्य के अत्यंत विनाशकारी हुए, जो मुगल साम्राज्य के विघटन के रूप में सामने आए, जो मुगल साम्राज्य के एक तरह से पतन के कारण भी बने।
फिर आप देखेंगे मुगल मुगल सिख संबंध देख लीजिए। यहीं सिख संप्रदाय का उद्भव मुगल शासनकाल में हुआ। सिखों के प्रथम गुरु नानक गुरु नानक भक्ति मार्ग के प्रचारक में से एक थे। गुरु नानक ने किसी नवीन संप्रदाय की स्थापना नहीं की। उन्होंने न ही किसी धार्मिक पुस्तक की रचना की, न ही किसी स्थान को धार्मिक स्थल बनाने का प्रयत्न किया। उन्हें तो केवल उन्होंने तो केवल शिष्य बनाने जो कलांतर में सिख कहलाए, शिष्य बनाने जो कलांतर में सिख कहलाए। गुरु नानक सोलह सौ उनहत्तर से सोलह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस बादशाह बाबर हुमायूं के समकालीन थे। गुरु नानक के बाद गुरु अंगद, गुरु अमरदास, गुरु रामदास के अधीन धीरे धीरे सिख समुदाय एक पृथक धार्मिक संप्रदाय बन गया। अकबर ने अमरदास की पुत्री के नाम कई गांव भी प्रदान किए थे। चौथे गुरु रामदास को अकबर ने 500 बीघा जमीन दान में दी थी और जिसे एक प्राकृतिक तालाब भी था। और यहीं पर कालांतर में अमृतसर नगर बसा और स्वर्ण मंदिर का निर्माण कराया गया। कालांतर में रामदास के उत्तराधिकारी उनके पुत्र अर्जुन देव हुए। और आप देखेंगे फिर गुरु अर्जुन देव के समय मुगल सिख संबंधों में तनाव बढ़ गया और इसका प्रमुख कारण जहांगीर के पुत्र खुसरो को अपने पिता के प्रति किए गए विद्रोह का समर्थन था। और गुरु अर्जुन देव ने विद्रोही राजकुमार खुसरो को अपना आशीर्वाद दिया था, यानी कि सहायता एक तरह से दी थी। जब खुसरो के विद्रोह का दमन हुआ तो जहांगीर ने उसके समर्थन समर्थकों को दंड दिया और गुरु अर्जुन देव को भी दो लाख रुपए जुर्माने का दंड मिला और गुरु अर्जुन देव के द्वारा जुर्माना नहीं दिए जाने पर उन्हें मृत्यु दंड दिया गया। एक ही बार पूछ लेता है कि सिख गुरु जो अर्जुन देव थे इन्हें किसने मृत्यु दंड दिया था? औरंगजेब ने। किसने? माफ करिए, औरंगजेब ने नहीं, किसने दिया था? जहांगीर ने। जहांगीर ने सिखों के दमन की कोई कार्रवाई नहीं की। मुगल शासकों तथा सिखों के बीच कोई बड़ा कड़ा संघर्ष नहीं हुआ। गुरु अर्जुन देव के उत्तराधिकारी गुरु हरगोबिंद हुए। उन्होंने जहांगीर के अधीन पद प्राप्त किया, किंतु राजकीय हिसाब किताब में गड़बड़ी होने के कारण उन्हें कैद कर लिया और शाहजहां के शासक बनने पर उन्हें मुक्त कर दिया गया और उनकी सैनिक महत्वाकांक्षा से शाहजहां अप्रसन्न हो गया और शिकार के प्रश्न पर दोनों में संबंध बिगड़ गए और राजकीय दंड से बचने के लिए उन्होंने कश्मीर में शरण ली और जहां उनकी मौत हो जाती है। गुरु हरगोबिंद के उत्तराधिकारी कारी गुरु हरराय थे। वे शांति शांति प्रिय थे और उन्होंने भी सम्राट के विरुद्ध कोई संघर्ष नहीं किया। हरराय ने शाहजहां के बेटों के बीच उत्तराधिकार में दारा को समर्थन दिया था, मगर औरंगजेब ने उनके प्रति उदारता की नीति अपनाई। गुरु हरराय की मृत्यु पर उत्तराधिकार की समस्या पुनः खड़ी हुई और एक देव दावेदार राम राय ने औरंगजेब से सहायता प्रदान करने का प्रयास किया, परंतु वो असफल रहे और अतः उनके भाई हरिकिशन को गुरुपद गुरु पद प्राप्त हुआ। और आप देखेंगे सोलह सौ चौंसठ में गुरु हरकिशन की मृत्यु पर उत्तराधिकारी के संक्षिप्त संघर्ष के पश्चात गुरु तेग बहादुर बने।
और उन्होंने औरंगजेब के अधीन पद ग्रहण किया और कुछ सैनिक अभियानों में भाग भी लिया। बाद में वे पंजाब चले आए और जहां उन्होंने किसान विद्रोहियों को नेतृत्व प्रदान किया। परिणाम स्वरूप औरंगजेब उनसे अप्रसन्न हो गया और 1675 में गुरु तेग बहादुर को गिरफ्तार कर दिल्ली लाया गया और मृत्युदंड दे दिया गया। किसे? गुरु तेग बहादुर को। तो गुरु तेग बहादुर को आप देखिए कि औरंगजेब ने मृत्युदंड दिया था। इन घटनाओं से सिखों में असंतोष बढ़ गया। और आप देखेंगे ये प्रमुख आपके गुरु जो सिख गुरु थे उनके बारे में ये नाम हो गया उनका, एक काल हो गया और प्रमुख उनकी काम जो विशेषताएं रही हैं। जैसे गुरु नानक, इनका समय रहता है चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ अड़तीस तक। सिख धर्म के संस्थापक हिंदू मुस्लिम एकता पर बल, अवतारवाद एवं कर्मकांड का विरोध, समानता एवं सत्कर्मों पर सर्वाधिक बल, धर्म प्रचार के लिए संगतों की स्थापना। गुरु अंगद लेहना, ये पंद्रह सौ अड़तीस से लेकर पंद्रह सौ बावन। गुरु नानक के शिष्य गुरु के उपदेशों का सरल भाषा में प्रचार। गुरु अंगद के पुत्र बाबा श्रीचंद उदासी पंथ की स्थापना, लंगर व्यवस्था को स्थायी बनाना और गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की। हुमायूं पंद्रह सौ चार में अंगद से पंजाब मिला। फिर आप देखें गुरु अमरदास, ये पंद्रह सौ बावन से लेकर चौहत्तर तक। गुरु अंगद के सिख संप्रदाय को एक संगठित रूप दिया और जिसके लिए आप देखेंगे बाईस गद्दियां बनाई, अपने शिष्यों के लिए पारिवारिक संत होने का उपदेश दिया। सती प्रथा, पर्दा प्रथा तथा मादक द्रव्यों के सेवन सेवन का विरोध किया। श्री चंद के विरोध के कारण स्थान बदलना पड़ा। अकबर ने पंजाब में गुरु से भेंट की और गुरु और उसके शिष्यों को तीर्थ यात्रा कर से मुक्त किया। उनकी पुत्री के नाम कई गांव दान दिए। और आप देखेंगे वैष्णव संप्रदाय के अनुयायी थे। उन्होंने सिखों और हिंदुओं के विवाह को पृथक करने के लिए लवन पद्धति शुरू की थी। फिर आप देखेंगे गुरु रामदास आते हैं, ये पंद्रह सौ चौहत्तर से इक्यासी तक रहते हैं। अकबर इनसे बहुत प्रभावित था। पंद्रह सौ पचहत्तर में पंद्रह सौ सतहत्तर में अकबर ने 500 बीघा जमीन दी और जिनमें जिसमें एक प्राकृतिक तालाब था। यहीं पर अमृतसर नगर की स्थापना हुई। गुरु का एक पद पैतृक हो गया। फिर आप देखें कि गुरु अर्जुन देव आते हैं, ये पंद्रह सौ इक्यासी से सोलह सौ छह तक। सिख संप्रदाय को शक्तिशाली बनाया इन्होंने। अपना और अपने गुरुओं के उपदेश का संकलन 1604 में आदि ग्रंथ में करवाया। अर्जुन ने सूफी संत मियां मीर द्वारा अमृतसर में हरमिंदर साहिब की नींव डलवाई। कालांतर में रणजीत सिंह द्वारा हरमिंदर साहिब में स्वर्ण जड़वाने के बाद अंग्रेजों द्वारा पहली बार स्वर्ण मंदिर नाम दिया गया इसका। स्थायी रूप से धर्म प्रचारक मनसद और मेवरा नियुक्त किया। गुरुपद को सिखों का आध्यात्मिक तथा सांसारिक प्रमुख बनाकर शान शौकत से रहना प्रारंभ किया। सिखों से उनकी आय का दस परसेंट प्रतिशत दान के रूप में लेने की प्रथा प्रारंभ की। विद्रोही खुसरो को खुसरो को आशीर्वाद देने के कारण राजद्रोह के आरोप में सोलह सौ छह में फांसी अपने पुत्र हरगोविंद को सशक्त होकर बैठने और सर्वोच्च सेना गठित करने का आदेश दिया। गुरु के मृत्युदंड को सिखों ने मुगल मुगलों द्वारा धर्म पर पहला आक्रमण माना और तरन तारन नामक नगर की स्थापना की थी गुरु अर्जुन देव ने।
फिर आप आते हैं गुरु गोविंद हरगोविंद, ये 1606 से लेकर 45 तक। गुरु ने सिखों को एक सैनिक संप्रदाय बना दिया। अपने समर्थकों से धन के बजाय घोड़े और हथियार लेना प्रारंभ किया इसने। उन्हें मांस खाने की अनुमति दी। गुरु ने तख्त अकाल बंगा नींव की डाली और तथा अमृतसर की किलेबंदी की और सिखों को धार्मिक शिक्षा के साथ साथ सैनिक शिक्षा दी। शाहजहां से वाज वाज प्रकरण के कारण संघर्ष हुआ। गुरु हर राय, ये आप देखेंगे 1645 से 61 की बात है। दारा की सामूगढ़ युद्ध में पराजित होने होकर पंजाब भागने पर उसकी मदद की। औरंगजेब द्वारा दरबार में बुलाने पर अपने पुत्र राम राय को दरबार में भेजा इसने। फिर आप देखें गुरु हरकिशन, ये 1661 की बात है, 1661 से 1664। गद्दी के लिए बड़े भाई राम राय से इनका विवाद हुआ। फिर आप देखें कि गुरु तेग बहादुर आते हैं, ये 1664 से 75 तक रहते हैं। हरि किशन से ने मृत्यु से पहले उन्हें बकला दे बाबा कहा और तत्पश्चात वे वा, बकला वाकला में गुरु स्वीकृत हो गए और धीनामल और रायमल प्रमुख विरोधी थे इनके। औरंगजेब की धार्मिक नीतियों का विरोध किया उन्होंने। फलस्वरूप 1675 में इस्लाम धर्म नहीं स्वीकार करने के कारण गुरु की हत्या कर दी गई, गुरु तेग बहादुर की। फिर आप देखेंगे कि गुरु गोविंद सिंह आते हैं, 1675 से 1708 तक रहते हैं। पटना में इनका जन्म हुआ था। पंजाब की तराई माखोवाल अथवा आनंदपुर में अपना मुख्यालय बनाया इन्होंने। पाहुल पिथा प्रारंभ की। इस मत में दीक्षित व्यक्ति को खालसा कहा गया और तथा नाम से अंत में सिंह उपाधि दी इन्होंने। 1699 में खालसा का गठन किया। प्रत्येक सिख को पंचमकार, केस, कंगा, कड़ा, कच्छा और आप देखें कृपाण धारण करने का आदेश दिया। अपनी मृत्यु से पहले गद्दी को समाप्त कर दिया और एक पूरक ग्रंथ दसवें बादशाह का ग्रंथ का संकलन किया और सिखों के अंतिम गुरु माने जाते हैं गुरु गोविंद सिंह। तो ये भी याद रखिएगा। और गुरु तेग बहादुर के उत्तराधिकारी उनके पुत्र गुरु गोविंद सिंह हुए। उन्होंने सिखों को संगठित किया और सैनिक प्रवृत्ति का विकास किया। उन्होंने लगभग 20 सालों की तैयारी के बावजूद बाद मुगलों से संघर्ष आरंभ किया और अपना केंद्र आनंदपुर को बनाया। औरंगजेब उस समय तक दक्षिण भारत की समस्या में उल, उलझ चुका था और फिर भी मुगलों मुगल अधिकारियों ने गुरु गोविंद सिंह के विरुद्ध कठोर उपाय किए। मुगलों के साथ संघर्ष में गुरु गोविंद सिंह की माता और उसके दो पुत्र फतेह सिंह, जोरावर सिंह मारे गए, लेकिन गुरु गोविंद सिंह ने पराजय नहीं स्वीकार की। 1707 में उन्होंने औरंगजेब से मिलने के लिए दक्षिण जाने का फैसला किया, किंतु जब वे रास्ते में थे तभी औरंगजेब की मृत्यु हो गई और उनके पुत्र मुअज्जम और आजम के बीच उत्तराधिकारी का युद्ध छिड़ गया। गुरु गोविंद सिंह ने मुअज्जम बहादुर शाह प्रथम का साथ दिया और उसके सफल होने पर उसने उन्हें मनसब प्रदान किया। मुगल सिख मैत्री का यह प्रयास असफल रहा क्योंकि नांदेड़ नामक स्थान पर एक अफगान ने 1708 में गुरु गोविंद सिंह की हत्या कर डाली और इससे पूर्व ही गुरु गोविंद सिंह ने आदेश दिया था कि उसके बाद गुरु का पद रिक्त हो जाए और उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं होगा, बल्कि जहां पांच सिख एकत्रित होंगे वहीं गुरु की आत्माओं का मार्गदर्शन करेंगे और अतः सिखों के बीच सामूहिक नेतृत्व की परंपरा विकसित हुई विकसित हुई।
तो ये रहा है मुगलों का काल। और आप देखिए कि राजपूत हों या सिख हों, उस समय आप देखिए मर जाना पसंद करते थे, लेकिन समझौता या आप देखिए, इसलिए आजकल हम लोग इनका सम्मान भी करते हैं। आप सोचिए, तो मुगल साम्राज्य हो गया। अगली क्लास में हम लोग क्या करेंगे कि मुगलों की राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्था को देखेंगे कि इन सब इनके समय की राजनीतिक व्यवस्था क्या थी, आर्थिक व्यवस्था क्या थी और सांस्कृतिक व्यवस्था क्या थी, उस पर हम लोग बात करेंगे। ठीक है, आप लोग एंजॉय करिए, पढ़ते रहिए। कुछ सवाल हों तो बताइएगा, उन्हें भी बात कर लेंगे हम लोग।